हेलो एवरीवन, वेल इस आज जो है वो हम लोग बेसिकली इस वीडियो के अंदर दोस्तों चैप्टर नंबर टू एसएम का रिवाइज करने वाले हैं। एक लेंदी चैप्टर है ये आपके पांच चैप्टर्स में से अगर देखा जाए तो, बट येस बहुत सारे आपके जो टॉपिक्स है वो ये कवर करता है चैप्टर। सो एग्जाम में अगर देखा जाए तो अच्छा खासा वेटेज इस चैप्टर का होगा दोस्तों। सो बेसिकली हमारे रिवीजन स्ट्रैटेजी की जो मेन अप्रोच है वो यही रहती है कि यार शुरुआत में चैप्टर्स के अंदर हम लोग जो जो टॉपिक रिवाइज करने वाले हैं ना वो एक बार थोड़ा सा ऊपर से ओवरव्यू ले लेते हैं, उसके बाद अंदर की जो टॉपिक के डिटेल्स है वो हम लोग डिस्कस करते हैं, राइट। सो हम कोशिश यही रखेंगे कि यार एक एक कोना कोना कवर करने की कोशिश करें, एक एक इंपॉर्टेंट बात को हम लोग यहाँ पे जो है वो नोट करने की कोशिश करें। मैं ढेरों एग्जाम्पल आपके जो है वो कॉर्पोरेट वर्ल्ड के यूज करूंगा ताकि आप इस पूरे के पूरे कॉन्सेप्ट को ठीक से रिलेट कर पाओ। सी बात ऐसी है कि यार थियरी सब्जेक्ट है तो काफी बातें ऐसी है जो बिजनेस के अराउंड इतनी ज्यादा रिवॉल्व अराउंड करती है कि हमारे लिए बहुत मुश्किल हो जाता है तो डिफरेंशिएट कि यार इस कंसेप्ट में क्या बात बोल के रखी हुई है या दूसरे कॉन्सेप्ट में क्या बात बोल के रखी हुई है। और वहां पे सबसे ज्यादा दोस्तों हमारे लिए जरूरी यही बन जाता है कि यार एग्जाम्पल के साथ उसको मैं कनेक्ट करता जाऊं। तो ढेरों एग्जाम्पल हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। फॉर now इस चैप्टर के अंदर हम लोग क्या मेनली डिस्कस करने वाले हैं या क्या रिवाइज करने वाले हैं उसका एक मैं स्मार्ट छोटा सा जो है वो एज इन स्मार्ट ओवरव्यू दे देता हूं, राइट। सो बेसिकली हम इस चैप्टर का नाम अगर देखें तो it is strategic analysis. देखो यार बहुत ही प्यारी लाइन इस चैप्टर के बिगनिंग में लिखी हुई है कि स्ट्रैटेजी जो है वो बनाना कोई इंट्यूशन का खेल नहीं है, कोई ओपिनियन का खेल नहीं है। मतलब मेरे मन में आ रहा है कि यार मैं ये कर लेता हूं या इस बिजनेस में चला जाता हूं, that's a very wrong decision. क्योंकि आप मन में आए उसके बेसिस पे डिसीजन ले रहे हो तो आप बहुत सारी बातों को अनदेखा कर रहे हो। आपने किसी दोस्त की राय पूछ ली, क्या तेरे हिसाब से मुझे क्या करना चाहिए, उसने राय दे दी, उसके हिसाब से आप बिजनेस स्टार्ट कर रहे हो और चैप्टर नंबर फोर की कोई भी स्ट्रैटेजी रैंडमली अडॉप्ट कर रहे हो, that is a very bad thing. आपको बकायदा जब भी कोई आप स्ट्रैटेजिक डिसीजन ले रहे हो तो उसके पहले एक स्टेप को करना बहुत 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 ज्यादा आवश्यक है, which is strategic analysis. तो बेसिकली Strategic Analysis का मतलब ये हो गया हम हमारे एनवायरनमेंट को एनालाइज कर रहे हैं। सर कौन से एनवायरनमेंट? वेल दो टाइप के हैं। इनफैक्ट बेसिकली हम लोग ने फाउंडेशन में भी ये थोड़ा बहुत पढ़ा रहता है, बट अब इसको ब्रॉडली डिस्कस किया हुआ है कि हमारे दो एनवायरनमेंट होता है, जिसमें से एक होता है हम लोग का External Environment, बाहरी जो भी ताकतें हैं वो, और दूसरा इंटरनल एनवायरनमेंट, जो मेरे ऑर्गेनाइजेशन के अंदर की जो स्ट्रेंथ है, जो वीकनेसेस है, उनको मैं एनालाइज कर रहा हूं। आपका चैप्टर नंबर टू जो है वो प्योरली इस बात पे फोकस करेगा कि किस तरीके से एक्सटर्नल एनालिसिस करना चाहिए और उस एनालिसिस में हम लोग कौन सी कौन सी बातें कवर करने वाले हैं दोस्तों, राइट। सो बेसिकली एक अगर मैं सेंस दूं तो हम लोग यहाँ पे अपने स्वॉट एनालिसिस को थोड़ा सा कहीं ना कहीं एक इनिशिएटिंग का काम कर रहे हैं, स्ट्रेंथ जानने की कोशिश कर रहे हैं, वीकनेस जानने की कोशिश कर रहे हैं, अपॉर्चुनिटीज जानने की कोशिश कर रहे हैं और थ्रेट्स जानने की कोशिश कर रहे हैं। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल मेरे लिए मेरी स्ट्रेंथ ये हो सकती है कि यार मैं बहुत लो कॉस्ट पे ऑपरेट करता हूँ, मेरे पास भरपूर कैपिटल पड़ा हुआ है, राइट। मेरी वीकनेस यही उल्टा हो सकता है कि मैं बहुत हाई कॉस्ट पे ऑपरेट कर रहा हूँ, मेरे पास अल्टीमेटली जो है वो बिल्कुल भी कैपिटल नहीं पड़ा हुआ है। तो ये आपका अंदरूनी हो गया, इंटरनल एनालिसिस हो गया, जो चैप्टर नंबर थ्री हमें बताएगा। तो सर एक्सटर्नल एनालिसिस क्या हो गया? मार्केट में जो अपॉर्चुनिटीज आपके लिए एग्जिस्ट कर रही है, जैसे अरे मेरा कंपटीशन है अकासा एयर, वो इस पॉइंट ऑफ टाइम पे बहुत ही वीक चल रहा है, क्यों ना उस मार्केट का मैं फायदा उठाया जाऊं, ये आपके लिए अपॉर्चुनिटी है। ये तभी आपको पता चलेगा जब आप न्यूज में इस बात को ऑब्जर्व करोगे, दैट इज एक्सटर्नल एनालिसिस करोगे। या आप समझ लो कि आपके लिए कोई बात थ्रेट भी हो सकती है, जैसे आपकी खुद की एयरलाइन के जो पायलट्स है वो आपकी अल्टीमेटली let's say कि एयरलाइन को छोड़ के किसी और के पास जा रहे हैं, तो ये मेरे लिए थ्रेट हो सकता है। हालांकि ये तो आपका इंटरनल एनवायरनमेंट का ही पार्ट है, बट आप समझ लो हो सकता है कि सरकारी कोई रेगुलेशन आके रखी हुई है, उस रेगुलेशन के कारण आपके ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट पड़ रहा है, तो ये आपका थ्रेट हो गया। तो हम बेसिकली यहाँ पे ये देखने की कोशिश कर रहे हैं कि मेरे आसपास में मेरी जो सरकार है देश की, मेरा देश का जो ग्राहक है, मेरे देश की जो इकोनॉमी है, बाहरी देश की जो इकोनॉमी है, मेरे जो यहाँ की टेक्नोलॉजी है, वो किस तरीके से मेरे ऊपर दोस्तों इंपैक्ट डाल रही है। तो एक एक बात को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है, बहुत ही हल्का हैवी हैवी बिल्कुल नहीं है, बहुत ही ईजी चैप्टर है। इनफैक्ट एक एक एग्जाम्पल के साथ जब हम रिलेट करेंगे तो सारी बातें हम लोग को क्लियर होगी। Let's start. और एग्जाम के टाइम let's say कि इस चैप्टर को आप देखोगे तो कई चीजें आपकी जो है वो ऑलरेडी हम साथ साथ रीड कर चुके होंगे, तो रीडिंग आपके लिए बहुत ज्यादा आसान बन जाएगी। एक्सटर्नल एनालिसिस में हम चार चीजें एनालाइज करते हैं। हम लोग की मार्केट को एनालाइज करते हैं, जैसे इंडस्ट्री, जिसके अंदर हम लोग पोर्टर्स फाइव फोर्सेस और अट्रैक्टिवनेस ऑफ इंडस्ट्री पढ़ेंगे। दूसरा, हमारे कस्टमर को हम एनालाइज कर रहे हैं, उसके बिहेवियर को हम एनालाइज कर रहे हैं। तीसरा, कंपटीशन को हम एनालाइज कर रहे हैं। और चौथा, इन जनरल एनवायरनमेंट को एनालाइज कर रहे हैं। इसमें कुछ आपके टॉपिक्स है जो थोड़े से इंडिपेंडेंट है, जैसे वैल्यू क्रिएशन हो गया, या वैल्यू चेन एनालिसिस हो गया, या पीएलसी हो गया, या एक्सपीरियंस का हो गया। हमें ध्यान में रखना है कि यार इतना बड़ा चैप्टर अगर मुझे ग्रिप पे लेना है ना, तो उस पॉइंट ऑफ टाइम पे टॉपिक के सीक्वेंस जो है वो पहले से ही मेरे दिमाग में डिटरमाइंड होनी चाहिए। जैसे पहले मैं इन चार अलग अलग जो फैक्टर्स को एक्सटर्नली एनालाइज करने वाला हूं उनको मैं पढ़ के रख लूं और उसके बाद इंडिपेंडेंट टॉपिक पे जाऊं, या पहले इंडिपेंडेंट ये चार टॉपिक कर लूं उसके बाद इस एनालिसिस पे आऊं, राइट। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे बात करते हैं कस्टमर एनालिसिस की, जो सबसे छोटा है और स्मॉलेस्ट है। फिर उसके बाद हम लोग यहाँ पे बात करेंगे कंपटीशन की, देन हम लोग बात करेंगे मार्केट एनालिसिस की, और आखिर में दोस्तों हमारी बात होगी एनवायरनमेंट को लेके। और फिर जो भी हम लोग के इंडिपेंडेंट टॉपिक्स है वो सब भी हम लोग साथ साथ कवर करने की कोशिश डेफिनेटली करेंगे, राइट। यहाँ पे सबसे पहले if I talk about customer analysis, तो आप अपने मॉडल के अंदर भी जो है वो सीधा एज इन ये पेज नंबर ओपन कर सकते हो कस्टमर एनालिसिस का, ताकि आप साथ साथ जो है वो एज इन पढ़ते रहो और टिक करते रहो कि यार ये वाली बातें मेरी हो चुकी है। अदरवाइज जो भी आपके पास नोट्स है वो आप यूज कर सकते हो। सबसे पहले आ जाता है कस्टमर एनालिसिस। सी, ये वाला जो पार्ट है वो एकदम रीड ओनली वाला पार्ट है, जिसके अंदर क्या बातें लिखी हुई है वो मैं बता देता हूं। पहला लिखा हुआ है बहुत ही बेसिक, मार्केट क्या होता है, बायर और सेलर जहां पे मिलकर गुड्स और पैसों का एक्सचेंज करते हैं, दैट इज मार्केट. जैसे कि स्टॉक मार्केट हो गया, वहां पे शेयर्स हो गया जो कोई खरीद रहा है और पैसे जो कोई दे रहा है। सब्जी मार्केट हो गया, सब्जी कोई खरीद रहा है, पैसे कोई दे रहा है। इस तरीके से आपके बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट मार्केट एग्जिस्ट कर सकते हैं। तो मार्केट मतलब एक प्लेस हो गया जहां पे इंटरेस्टेड पार्टीज, बायर सेलर आकर मिलकर एक एक प्राइस के बदले में क्या कर रहे हैं, कुछ एक्सचेंज कर रहे हैं, राइट। अब यहाँ पे आपके अलग अलग टाइप के मार्केट्स हो सकते हैं, बट आपको ये मार्केटिंग के जो फिलोसफीज है वो ध्यान में रखनी है। अब ये फिलोसफीज क्या है, मार्केटिंग के कॉन्सेप्ट क्या है, देखो भाई सीधा सा हिसाब है। मार्केटिंग जब आप कर रहे थे तो ये एरा की बात है कि किस तरीके की मार्केटिंग होती थी। जैसे अगर मैं यहाँ पे बात करूं बिफोर इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन वाला एरा, जहां पे बहुत कम लोगों के पास मशीन है और प्रोडक्ट बनना अपने आप में बड़ी बात है, तब आपका प्रोडक्शन कॉन्सेप्ट फॉलो हो रहा था। ये एक ऐसा फॉर्म ऑफ फिलोसॉफी हो गया जो इस पैराग्राफ में लिखा हुआ है, जो प्रोडक्शन ओरिएंटेड है। माल ज्यादा बनाने में पूरा ध्यान है और माल सस्ता करने में पूरा ध्यान है, और आपको पता है कि अगर एक बार माल सस्ता बन गया ना तो वो बिक ही जाएगा। फिर धीरे धीरे क्या हो गया, कंपटीशन आने लगा और सब लोगों के पास अब इतनी सारी मशीनें आने लगी, तो उन्होंने बोला कि यार फोकस शिफ्ट करो, अब जनता को ऐसा है कि सिर्फ माल सस्ता नहीं चाहिए, माल अच्छा भी चाहिए। तो वहां पे कॉन्सेप्ट आ गया प्रोडक्ट ओरिएंटेशन का। अब प्रोडक्ट ओरिएंटेशन का मतलब ऐसा हो गया कि यार कस्टमर अपने जो डिसीजन है वो सिर्फ प्राइस देख के नहीं ले रहा है, प्रोडक्ट के फीचर्स, प्रोडक्ट के क्वालिटी, सब कुछ देख के ले रहा है। तो आपको वहां पे ये भी मेक श्योर करना है कि आपका प्रोडक्ट भी एकदम फर्स्ट क्लास हो, राइट। उसके बाद आपका कॉन्सेप्ट आ गया दैट इज सेलिंग वाला कॉन्सेप्ट। अब सेलिंग कॉन्सेप्ट में एक ऐसा एनवायरनमेंट आ गया जहां पे माल तो आपने बहुत अच्छा बना लिया है, लेकिन यार सब लोग ही माल अच्छा बना रहे हैं और जनता बोल रहा है कि यार अब किसका खरीदूं, मेरे को समझ नहीं आ रहा है। तो वहां पे आप बोलते हो कि यार कुछ नहीं रखा हुआ है माल अच्छा बनाने में, ठीक ठाक माल बनाओ, मेरी सेलिंग का गेम देखो वही सब कुछ संभाल लेगा, माल बेचने पे ध्यान दो। तो आप अलग अलग जगह पे एडवर्टीजमेंट करते हो, मार्केटिंग करते हो और इतना ज्यादा कस्टमर को परसुएट करते हो कि वो बंदा आपके बहकावे में आके माल खरीद ही लेता है, right. That is your selling concept. और उसके बाद आपका आता है आखिर में ऐसा कॉन्सेप्ट जिसको हम बोलते हैं मार्केटिंग कॉन्सेप्ट। अब ये एक ऐसी फिलोसॉफी हो गई जो आज की फिलोसॉफी है, थोड़े से टाइम के पहले की फिलोसॉफी है, जहां पे हम बोल सकते हैं कि यार कस्टमर ना सेलिंग वाले से इतना ज्यादा परेशान हो गया था, इधर भी ऐड दिख रहा है, उधर भी ऐड दिख रहा है, सब अपने प्रोडक्ट्स की बात कर रहे हैं, ये ले लो, वो ले लो, ये ले लो, वो ले लो। और वहां पे वो बोलता है कि यार कोई जो है मुझे जो चाहिए वही दे दो तो मैं सीधा ही ले लूंगा, इतना सब कुछ बोलना ही नहीं पड़ेगा, मैं सेलिंग से परेशान हो गया हूं, अब ये एडवर्टीजमेंट वगैरह मेरे को नहीं देखना है, skip ad, skip ad, skip ad, ये वाला माहौल आ गया है। और वहां पे मुझे ऐसा है कि जो बंदा मेरे हिसाब से माल बनाएगा मैं तो वही लूंगा। मतलब एक ऐसा कॉन्सेप्ट हो गया जहां पे आप एज अ प्रोड्यूसर जब माल बना रहे हो तो सामने वाले से पूछ रहे हो सुन भाई तुझे क्या चाहिए, और उसके हिसाब से बना रहे हो ताकि बेचना आपको पड़े ना, क्योंकि आप उसके हिसाब से बनाओगे, उसके हिसाब से प्राइसिंग रखोगे तो ऑटोमेटिकली आपका काम आसान हो जाएगा। तो ये बातें इस पैराग्राफ में लिखी हुई है चार कॉन्सेप्ट के बारे में, production, product, selling and last में आपका हो जाता है मार्केटिंग कॉन्सेप्ट। फिर एक बहुत ही अच्छा पैराग्राफ में डिस्कशन आता है कस्टमर और कंज्यूमर के बीच का डिफरेंस। वेल सिंपल सा हिसाब है, जो बंदा मेरे से कमोडिटी परचेज कर रहा है वो मेरा कस्टमर है, और जो बंदा मेरी कमोडिटीज यूज कर रहा है वो मेरा कंज्यूमर है। किसी किसी केस में कस्टमर और कंज्यूमर सेम भी हो सकते हैं। मैं गया आइसक्रीम की दुकान पे, मैंने पैसे दिए, आइसक्रीम लिया, I am a customer, और मैंने वो आइसक्रीम खा ली, I am a consumer also. लेकिन कोई कोई केसेस ऐसे हो सकते हैं जहां पे आपका कस्टमर अलग हो और कंज्यूमर अलग हो।
फॉर एग्जाम्पल कि नाइन्थ स्टैंडर्ड के जो है वो पेरेंट, नाइन्थ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट के पेरेंट है, वो किसी क्लासेस में गए, इंक्वायरी किए, पूरा समझ लिए, these are the customers who are paying the fees. लेकिन अल्टीमेटली फिर वो नाइन्थ स्टैंडर्ड का जो बच्चा है वो जाके क्लास में बैठा तो वो मेरा कंज्यूमर हो गया। तो आपको ये ध्यान में रखना है कि who are your customers and who are your consumers, क्योंकि आपको एकदम सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, जब यूटिलिटी प्रोवाइड करने की बात आ रही है ना तो कस्टमर को नहीं सेटिस्फाई करोगे ना तो भी चलेगा, बट कंज्यूमर को सेटिस्फाई करो। और जब प्राइसिंग डिसाइड करने की बात आ रही है ना तो यार कंज्यूमर्स तो पैसे दे ही नहीं रहा है, वो तो आपका कौन दे रहा है, कस्टमर दे रहा है, तो उस पर आपको फोकस करना चाहिए। तो उन दोनों के बीच का प्रैक्टिकली आपको डिफरेंस पता होना चाहिए कि who is your customer and who is your consumer. और उसके बाद आपका नेक्स्ट आ जाता है कस्टमर एनालिसिस। ये वाला रीड ओनली पार्ट है जहां पे आप अपने कस्टमर्स के ऊपर फोकस करके देख रहे हो कि यार मेरा ग्राहक कौन सा है जिसको मेरे को बेचना है, इतने सारे लोग हैं, उसमें से अल्टीमेटली मेरी ऑडियंस कौन सी है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट इस पूरे पार्ट में वो ये है कस्टमर का बिहेवियर, जिसको आपको एनालाइज करना बहुत जरूरी है कि किन बातों के कारण आपका कस्टमर जो है वो आपका प्रोडक्ट खरीदता है, कौन से ऐसे फैक्टर्स है जिनसे वो इन्फ्लुएंस होकर खरीदता है। जैसे अगर मैं इंश्योरेंस पॉलिसी लेने जा रहा हूं ना, तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा, मेरे किसी ऐसे दोस्त को फोन लगाऊंगा या मेरे किसी ऐसे बॉस को या लीडर को फोन लगाऊंगा जिसको मैं मानता हूं और मेरे को लगता है कि यार बंदा ये फाइनेंशियल टर्म्स में ना बहुत अच्छा है, इसको फोन लगा के पूछता हूं। जैसे कई लोग क्या करते हैं अपने, तुम जैसे जब सीए बनोगे तो लोग आपको सिर्फ टैक्स के बारे में नहीं पूछेंगे, ये भी पूछेंगे सर आप इतना कुछ जानते ही हो तो थोड़ा सा ये भी बता दो ना कि इंश्योरेंस जो है वो मुझे कहां से लेनी चाहिए, कौन सी पॉलिसी लेनी चाहिए। तो लोग पॉलिसी की एडवाइस आपसे पूछते हैं। तो इन सच केस आपका कस्टमर किस तरीके से बिहेव करता है। एलआईसी बोल रहा है कि यार ये बंदा तो जो है वो खुद से डिसीजन ले ही नहीं रहा है, ये तो अपने चार्टर्ड अकाउंटेंट को पूछ रहा है, क्यों ना हम लोग चार्टर्ड अकाउंटेंट को बोले कि आप हमारी पॉलिसी बिकवाने में हमें हेल्प कीजिए। तो ये बिहेवियर को समझना बहुत जरूरी है कि ultimately how your customer behave, क्या वो पीयर रिव्यू लेता है पहले और उसके बाद अल्टीमेटली आपका प्रोडक्ट खरीदता है या एडवर्टीजमेंट। जैसे कई बार हम लोग क्या होता है, कोई भी फैशन प्रोडक्ट रहेगा तो इन्फ्लुएंसर्स को देख के अट्रैक्ट हो जाते हैं और खरीद लेते हैं, तो वहां पे आपका कस्टमर एक्सटर्नल इन्फ्लुएंसेस के कारण जो है वो इंपैक्ट हो रहा है। तो when I से एक्सटर्नल इन्फ्लुएंसेस और इंटरनल इन्फ्लुएंसेस, मतलब एक्सटर्नल इन्फ्लुएंस का मतलब वेरी सिंपल कि जहां पे बाहर से कोई ना कोई ऐसा फैक्टर है जो उसके डिसीजन को इंपैक्ट कर रहा है, साइकोलॉजिकली जो है वो उसको हिट कर रहा है कि यार मुझे लेना चाहिए। जैसे सोसाइटी का प्रेशर मेरे को बोल रहा है घर खरीदना चाहिए, सोसाइटी का प्रेशर मेरे को बोल रहा है शादी अच्छी होनी चाहिए, सोसाइटी का प्रेशर मेरे को बोल रहा है भाई गाड़ी भी खरीद ले अच्छा लगेगा। वेल, ये सारे फैक्टर्स हो गए जो सोशली मेरे ऊपर क्या डाल रहे हैं, प्रेशर डाल रहे हैं। इनफैक्ट आप बहुत जगह पे देखा रहेंगे कि एक बिल्डिंग में लेट्स से कोई आदमी अगर बेचने आया डोर टू डोर, तो वहां पे आपके जो है एज इन जो प्रोडक्ट है जब वो बेचेगा तो उस पॉइंट ऑफ टाइम पे ऐसा स्टेटमेंट हमेशा मारेगा, सर ये प्रोडक्ट बहुत अच्छा है और ये मैं नहीं बोल रहा हूं, इस बिल्डिंग के कम से कम दस लोगों ने खरीदा है। जैसे ही वाली बात वो हमें बोलता है, हम लोग का तुरंत ट्रस्ट डेवलप हो जाता है। यहाँ पे हम लोग एक्सटर्नल इन्फ्लुएंसेस के कारण इंपैक्ट हो रहे हैं। तो कई ऐसी ब्रांड्स है जो जानती है कि यार ये बंदे को अंदर से डिसीजन लेना आता नहीं है, ये तो बाहर वालों से रिव्यू लेके डिसीजन ले रहा है, हम लोग अपने रिव्यू सुधारेंगे तो काम ऑटोमेटिकली हो जाएगा। टीचिंग हो गया, इंश्योरेंस हो गया, ये सब आपके एक्सटर्नल इन्फ्लुएंसेस हो गए। इंटरनल इन्फ्लुएंस का मतलब ये हो गया कि आदमी खुद सोच रहा है और उसके बेसिस पर डिसाइड कर रहा है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल पेटीएम जो है वो इसका बहुत बेहतर एग्जांपल हो गया कि उन्होंने जो है वो ये ऑब्जर्व किया कि उनके जो कस्टमर्स है, रिटेलर हो गया, जो मशीन एज इन पेटीएम की अभी इस पॉइंट ऑफ टाइम पे रखते हैं, बट उसके पहले ऐसा था कि सिर्फ स्टिकर रखा जाता था और वहां पे लेट्स से कि कोई कस्टमर आके वहां पे रिटेल किराना में जो है वो पेटीएम का पेमेंट कर रहा है, तो at that point of time उसके मन में हमेशा रहता था यार पैसे आ गए कि नहीं आए। और वहां पे लेट्स से कि जब भीड़ एक साथ इकट्ठा होती थी तो बंदे को लगता था कि यार दो तीन पेमेंट तो मेरे को लगता है मेरे कस्टमर करके गए नहीं होंगे। और उधर उसने जो है वो समझा पेटीएम ने कि यार ऐसे तो ये लोग पेमेंट पेटीएम से एक्सपेक्ट नहीं करेंगे, बिल्कुल भी मेरा स्टिकर नहीं लगाएंगे, हमको इन्हें एश्योरेंस देना पड़ेगा। और उस वक्त Vijay who is a founder of Paytm, उन्होंने बोला कि यार ये मशीन जो है वो अल्टीमेटली रखो और आपको मस्त एकदम आवाज देगी, पेटीएम पे पांच हजार रुपए रिसीव हुए। और ये आवाज सुन के अगला क्या करेगा, एज इन कहीं ना कहीं ट्रस्ट करेगा और वो पेमेंट रिसीव करने चालू करेगा और हमें थोड़ा बहुत कमीशन इस बात का पे करेगा। तो ये एक इंटरनल फैक्टर हो गया जो उसको स्टिमुलेट कर रहा है टू बाय that decision. तो ऐसे कई आपके इंटरनल फैक्टर्स होते हैं जो स्टिमुलेट करते हैं, राइट। अब यहाँ पे आपको ये समझना पड़ेगा कि how does your customer decide कि कौन सा प्रोडक्ट उसे परचेज करना है। देखो चार स्टेज होती है। मुझे कोई दिक्कत आई, क्या दिक्कत आ रही है? वेल, मुझे दिक्कत आ रही है कि यार मेरे पास पैसे नहीं है, मुझे लोन लेना है। सबसे पहला स्टेप हो गया प्रॉब्लम रिकॉग्निशन। दूसरा, डिजायरेबल ऑल्टरनेटिव मैं सर्च कर रहा हूँ, यार मैं दोस्तों से लोन लूं, बैंक से लूं, कहां से लूं, मेरे को समझ नहीं आ रहा है, तो मैंने सर्च करना चालू किया कि व्हाट आर ऑल्टरनेटिव्स अवेलेबल. तीसरा, मैं यहाँ पे देखूंगा कि यार सबसे बेस्ट ऑल्टरनेटिव कौन सा है जो मेरे को सबसे सुस्ता, सस्ता, सुंदर और टिकाऊ पड़े, मैं उससे लूंगा। And finally I make the choice. तो ये डिसीजन मेकिंग के प्रोसेस हो गए जो आपके कस्टमर को बिहेव करने में हेल्प करते हैं। एंड सबसे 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 इंपॉर्टेंट बन जाता है कि यार बंदा अगर आपका एक प्रोडक्ट खरीद लिया तो उसके बाद उसका किस तरीके का रिएक्शन रहता है, जिसको हम बोलेंगे पोस्ट डिसीजन प्रोसेस, जहां पे अल्टीमेटली हम देखते हैं कि कस्टमर का रिएक्शन कैसा है जब वो मेरा प्रोडक्ट खरीद लेता है, उसने यूज किया, क्या उसके चेहरे पे स्माइल है या उदासी है, क्या यार बेमतलब के वैसे लग गए और अच्छा टेस्ट भी नहीं मिला हुआ है। तो ये मेरे लिए बहुत मायने रखता है कि कैसा एक्सपीरियंस मेरा कस्टमर फील करता है, और उसके बेसिस पे अल्टीमेटली मैं सारा का सारा आसपास का माहौल सेट करता हूं, सारा का सारा एनवायरमेंट सेट करता हूं, राइट। तो ये पोस्ट डिसीजन प्रोसेस भी बहुत ज्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट बन जाता है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल कि लेट्स से कि आपको हमारी कंपनी जो है वो लोन दे रही है, अब वहां पे लोन देने के बाद आपको प्रोडक्ट तो मिल गया, बट वो लोन कितना इजीली डिसबर्स हो रहा है, लोन के क्या-क्या जो है वो डॉक्यूमेंट्स आपको पकड़ाए हैं, कितनी कम फॉर्मेलिटीज है, ये सारी बातें ऐसी है जो कन्वीनियंस पे सीधा इंपैक्ट डालती है। तो ये भी आपके लिए एक फैक्टर हो सकता है कि कल जाके अगर आप रिव्यू दो तो आप बोलो भाई एचडीएफसी से लोन ले ले, बहुत ईजी पड़ेगा तेरे को, एक बार लोन अप्रूव हो गया ना तो मक्खन वाला काम है, आपसे ज्यादा डॉक्यूमेंट्स मांगेंगे ही नहीं। तो ये आपका पोस्ट डिसीजन जो है वो माहौल बहुत ज्यादा इंपैक्ट डालता है। और इसी के साथ बातों बातों में हम लोग ने दोस्तों कस्टमर वाला पार्ट क्लियर कर लिया। बस इतना ही पार्ट हम लोग को इसमें ध्यान रखना है। नया कॉन्सेप्ट है, अभी तक इंस्टीट्यूट जो है वो पिछले वाले एसएम के सब्जेक्ट में नहीं डाले थे, ये नया सिलेबस में इंट्रोड्यूस किया हुआ है, तो आपका बिहेवियर का टॉपिक इंपॉर्टेंट हो सकता है, राइट। नेक्स्ट हम लोग का जो टॉपिक बन जाता है इट इज ग्लोबलाइजेशन.
वेल, ग्लोबलाइजेशन से पहले एक बार हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कंपटीशन वाले पार्ट को। कंपटीशन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे हम लोग को ये सीखना पड़ेगा what is competitive landscape and what is competitive strategy, ठीक है ना। तो देखो कॉम्पिटिटिव स्ट्रैटेजी का मतलब ये हो गया कि हम यहाँ पे कोई ना कोई रणनीति बना रहे कि कैसे मेरे कंपटीशन को मैं आउट परफॉर्म कर सकता हूँ, राइट। ये मेरा जो है वो कॉम्पिटिटिव स्ट्रैटेजी हो गया। सर कॉम्पिटिटिव स्ट्रैटेजी बनाए क्या आपने? अरे बनाना अभी नहीं सीखेंगे, वो तो हमें चैप्टर नंबर थ्री सिखाएगा। चैप्टर नंबर थ्री में आप माइकल पोर्टर के बारे में पढ़ोगे और वहां पे देखोगे आप कॉस्ट लीडरशिप अप्लाई कर सकते हो, डिफरेंशिएशन अप्लाई कर सकते हो, बट यहाँ पे हम लोग को ये सिखाता है कि भाई किस तरीके से हम अपने कॉम्पिटिशन को समझे। ये आपको बेसिक स्टेप देके चला जाता है जिसको हम लोग बोलते हैं step to understand your competitive landscape. What is competitive landscape? कि कौन मेरे डायरेक्ट कंपटीशन है, कौन मेरे इनडायरेक्ट कंपटीशन है, उनका विजन क्या है, मिशन क्या है, उनकी वैल्यूज क्या है, उनके पास क्या ऐसी स्ट्रेंथ है, ये सब मैं एक साथ जान रहा हूं। अगर इसको मैं स्टेप्स के फॉर्म में कंबाइन करूं तो सबसे पहला मेरा स्टेप होगा, सबसे पहला मेरा स्टेप होगा is to identify the competition, कि यार कौन मेरे कंपटीशन है। दूसरा मेरा स्टेप होगा कि एग्जैक्टली कितने बड़े हैं वो। फर्स्ट स्टेप में इनफैक्ट मैं चेक करता हूं who all are my competition and how big are they. दूसरा, मैं अपने कंपटीशन को समझने की कोशिश करता हूं, मैं लोगों से बोलता हूं भाई एक बार रिसर्च रिपोर्ट देना, मीडिया में मैं चेक करता हूं, मैं उनके स्ट्रेटजीज पे ध्यान रखता हूं, एक एक बात का ध्यान रखता हूं, क्या माल वो बेचते हैं, किस प्राइस पे वो बेचते हैं, किस कस्टमर्स को ये बेचते हैं, और यहाँ पे मैं इवेलुएट करने की कोशिश करता हूं उनकी स्ट्रेंथ और उनकी वीकनेस। स्ट्रेंथ में मैं देखता हूं कि उनकी फाइनेंशियल पोजीशन क्या क्या है, उनको कोई कॉस्ट या प्राइस एडवांटेज मिल रहा है क्या, क्या वो बहुत सस्ते कॉस्ट में बना रहे हैं क्या, क्या वो बहुत सस्ता बेच पा रहे हैं क्या, आगे वो लोग क्या करने वाले हैं, उनका स्ट्रॉन्ग डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है कि नहीं, जैसे एशियन पेंट्स का बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है, राइट, और उसके ह्यूमन रिसोर्स की स्ट्रेंथ क्या है, राइट। एंड उसके बाद वीकनेस का पता चल जाएगा और ये सारी इंफॉर्मेशन को एक साथ मैं लेकर कहीं ना कहीं कोई स्ट्रैटेजी बनाने की कोशिश करता हूं कि कैसे मेरे बिजनेस के अंदर मेरे कंपटीशन को मैं डिफीट कर सकता हूं, और ये आपका जो है वो पूरा एनालिसिस माना जाएगा कॉम्पिटिटिव लैंडस्केप, राइट। और एक कॉन्सेप्ट फिर हम लोग का थोड़ा सा इंडिपेंडेंटली हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं कि success factor for competitive success, मतलब कुल मिला के ऐसा हो गया कि एक ग्राहक जब मेरा प्रोडक्ट और मेरे कॉम्पिटिशन का प्रोडक्ट चूज कर रहा है, कौन से ऐसे फैक्टर्स है जिस बेसिस पे वो डिसाइड करता है कि यार इसको लेना है मेरे को, ये वाला जो है वो अल्टीमेटली प्रोडक्ट मुझे लेना है। कुल मिला के की success factors for competitive success का मतलब ये हो गया कौन से ऐसे फीचर्स है जिसके बेसिस पे आपका ग्राहक डिसाइड करता है कि वो प्रोडक्ट परचेज करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। हमें उन फीचर्स को आइडेंटिफाई करके कोशिश करने की उनके हम बेहतर बने। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे बात करूं in case of a car, तो कार के लिए की सक्सेस फैक्टर क्या होगा कि एक कंज्यूमर जब लेट से कि कोई कार परचेज करने जाता है तो वह पहले पूछता है सर इसकी प्राइस कितनी है, सर यहाँ पे जो है वो सेफ्टी हमें मिलेगी कि नहीं मिलेगी, सर कितने इसके अंदर जो है वो एयरबैग्स है, कितना जो है वो कंफर्टेबल है, ये माइलेज उसकी कैसी है, सनरूफ तो आपका एक फैक्टर उतना नहीं हुआ, बट मैं ये बोलूँ इतने सारे फैक्टर्स में से कौन से ऐसे फैक्टर है जिसपे हम लोग बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते, कंफर्ट, माइलेज, प्राइस और सेफ्टी।
तो मुझे मेक श्योर करना है कि यार ये चार फैक्टर ना मेरे सबसे बेहतर हो, बिकॉज ये की सक्सेस फैक्टर है। अगर इनमें मैं सुपर्ब हो गया ना तो यार ग्राहक कभी मेरे को छोड़ के नहीं जाएगा, हमेशा वो मेरा ही प्रोडक्ट दोस्तों लेगा। तो ये मेरे की सक्सेस फैक्टर हो गए फॉर कॉम्पिटिटिव सक्सेस। तो आपको देखना है कि जिस इंडस्ट्री में आप ऑपरेट कर रहे हो उसमें कौन से ऐसे फैक्टर्स है जो कंपीट करने में आपको बहुत ज्यादा हेल्प करने वाले हैं, कौन से ऐसे फीचर्स है। आप की सक्सेस फैक्टर्स को की सक्सेस फीचर्स की तरह भी पढ़ सकते हो। Are the prerequisite. Prerequisite का मतलब होता है यार इसके बिना तो काम नहीं चलेगा। तो कौन से ऐसे सक्सेस फैक्टर्स है जो प्री रिक्विजिट है फॉर इंडस्ट्री सक्सेस, और अल्टीमेटली आपको मेक श्योर करना है कि इन फैक्टर्स में आप सुपर्ब सक्सेसफुल बनो। और ये किस तरीके से आप जो है वो पहचानोगे, तीन आंसर को, मतलब तीन क्वेश्चन का आपको आंसर देना है। सबसे पहला, किस बेसिस पे कस्टमर आपका जो प्रोडक्ट है वो चूज करता है या कंपटीशन का प्रोडक्ट चूज करता है, कौन से ऐसे रिसोर्स या कैपेबिलिटीज एक सेलर के पास, मेरे पास होने चाहिए to sell my product, and finally सीधा सा है कि भाई इसके कारण मेरे को सस्टेनेबल कॉम्पिटिटिव एडवांटेज मिल पाएगा कि नहीं पाएगा। सर ये सस्टेनेबल कॉम्पिटिटिव एडवांटेज क्या है? वेल, इस वीडियो में मैं डिस्कस नहीं करूंगा, लेकिन दोस्तों चैप्टर नंबर थ्री जब हम पढ़ेंगे तो हम सीखेंगे कि क्या होता है ये कोर कॉम्पिटेंसीज, क्या होता है ये सस्टेनेबल कॉम्पिटिटिव एडवांटेज। तो वहां पे इस बात को हम लोग डेफिनेटली कवर करने की कोशिश करेंगे। बट फॉर नाउ हमें यह समझ में आ गया कि यार की सक्सेस फैक्टर क्या है, ऐसे फैक्टर्स जो हम लोग को सक्सेसफुल बनाएंगे, राइट। फिर हम लोग ने यहाँ पे दो एलिमेंट पढ़ लिए External Environment के, हमने कंपटीशन पढ़ लिया दोस्तों, हमने कस्टमर पढ़ लिया, इसके अंदर जो की पॉइंट्स है वो हम लोग ने देख लिए। Steps to understand competitive landscape बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आने के बिल्कुल चांसेस बैठते हैं। अलॉन्ग विद दैट अगर हम यहाँ पे बात करें तो कस्टमर का जो बिहेवियर जिस तरीके से एनालाइज करना हमने सीखा था वो भी एक सुपर इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसके आने के चांसेस बैठते हैं, राइट। अभी इस पॉइंट ऑफ टाइम पे दोस्तों हम लोग एक नेक्स्ट टॉपिक पे जा रहे हैं, इंडस्ट्री को एनालाइज करने, और बहुत ही क्रूशियल टॉपिक है क्योंकि इससे डेफिनेटली आपका जो है वो एग्जाम के अंदर क्वेश्चन दिखता ही है। दैट इज कि इंडस्ट्री को जब एनालिसिस करने की बात आती है तो इसके अंदर दो बातें जो हम लोग को सीखनी है, Porter's five forces, Michael Porter SM के देवता हो गए, और दूसरा इंडस्ट्रीज अट्रैक्टिवनेस, कौन से ऐसे फीचर्स है जो एक इंडस्ट्री को अट्रैक्टिव बनाते हैं। पहले हम बात करते हैं पोर्टर्स फाइव फोर्सेस। बहुत सिंपल है कि यार एक बिजनेस को जो है वो पांच ऐसी ताकतें हैं जो इंपैक्ट करती है, उसका सप्लायर, उसका कस्टमर, उसका भाई एग्जिस्टिंग राइवल, या कोई नया एंट्रेंट न्यू बॉर्न, या फिर कोई सब्स्टिट्यूट कजिन हम बोल सकते हैं, राइट। तो ये पांच ऐसे जन है जो मेनली आपके जो मार्जिन है, आपके जो कॉस्ट है, उस पे इन डायरेक्टली या इनडायरेक्टली इंपैक्ट करते हैं, राइट। सर एग्जांपल जैसे दे दो, right. For example let's say कि अगर मैं एक बिजनेसमैन हूं और मैं किसी ऐसे सप्लायर से कोई गुड्स परचेज कर रहा हूं जो अपने आप में बहुत ही यूनिक है, मार्केट में उसके अलावा और कोई माल नहीं बेचता है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल यूजुअली ये कब होगा पता है, जब कोई नेचुरल रिसोर्सेज है और गवर्नमेंट जो है वो अल्टीमेटली मस्त दबा के बैठा हुआ है, बोला यार इंडिया पूरा मेरा है, नेचुरल रिसोर्सेज मेरा है और मेरी कंपनी को वो नेचुरल रिसोर्स चाहिए। तो जब मैं उनसे खरीदने जाता हूं तो यार किस तरीके की वो मनमानी करते हैं, भाव खुद डिसाइड करते हैं, कितना देना है खुद डिसाइड करते हैं, कब देना है खुद डिसाइड करते हैं। तो ये वाले पॉइंट ऑफ टाइम पे ऐसा है कि भाई मेरा मार्जिन बहुत ज्यादा कॉम्प्रोमाइज होता है, for the reason being simple कि यहाँ पे सप्लायर क्योंकि बहुत ही कम है बहुत ही यूनिक है, तो मेरी जो बार्गेनिंग पावर है वो कम हो जाती है, बिकॉज जो वो बोलेगा उसके हिसाब से मेरे को करना पड़ेगा। तो इधर मैं बोलूंगा कि मैं एक ऐसी इंडस्ट्री में ऑपरेट कर रहा हूं जहां पे बार्गेनिंग पावर ना मेरी बहुत ज्यादा वीक है सप्लायर के सामने, और इसके कारण मेरे कॉस्ट पे बहुत ज्यादा प्रेशर आएगा। फिर हम लोग ने चेक किया कि यार कंज्यूमर्स का क्या हाल है, थोड़ा उसको हम लोग देखते हैं। तो लेट्स से कि कस्टमर्स तो बिखरे पड़े हैं, मतलब हर कोने में ऐसा है कि मेरे प्रोडक्ट की डिमांड है, और मेरे जैसे तीन चार प्लेयर ही है जो मेनली ये वाला प्रोडक्ट दे रहे हैं, और कस्टमर्स मेरे जो है वो फैले हुए हैं, पैसे वाले कस्टमर्स है। तो वहां पे मैं बोलूंगा अरे बार्गेनिंग पावर ऑफ कस्टमर्स कुछ नहीं है। क्यों नहीं है पता है? बिकॉज यहाँ पे ऐसा है कि कस्टमर ढेरों है, तो अब मेरे पे है कि भाई मैं किस प्राइस पे बेचना चाहता हूँ, किसको बेचना चाहता हूँ, और कोई ना कोई तो खरीद ही लेगा। जो बंदा नहीं खरीदता है उसको छोड़ेंगे तो भी अच्छा खासा अपने को मार्जिन मिल जाएगा। लेकिन इसको थोड़ा सा उल्टे सिनारियो में देख लेते हैं, दो चार ही कस्टमर्स है, सब जानते हैं कि इंडस्ट्री में कौन कौन माल बेच रहा है, मेरे अलावा मेरे कितने भाई लोग हैं जो राइवल्स है और माल बेच रहे हैं, सबका एक एक डिटेल पता है, और वहां पे हम लोग जो है वो इनके ऊपर निर्भर है, यार प्लीज हमें सिलेक्ट कर लो ना, हमारा माल परचेज कर लो ना, बिकॉज हम चाहते हैं कि ये कस्टमर्स हमसे माल परचेज करे। तो हम बोलेंगे कि यार बार्गेनिंग पावर जो कस्टमर्स का है ना वो बहुत ज्यादा स्ट्रांग है, यार मेरे मार्जिन पे इंपैक्ट डाला, अरे मार्जिन की क्या बात कर रहा है, सामने वाले बंदे ने चार फीचर मेरे को डालने बोले जिसके चक्कर में मेरे कॉस्ट इतनी बढ़ गई है कि प्रॉफिटेबिलिटी की पूरी वाट लग चुकी है। तो that is the case over here कि बार्गेनिंग पावर ऑफ सप्लायर कैसे आप पे इंपैक्ट डालती है और बार्गेनिंग पावर ऑफ कस्टमर्स कैसे आप पे इंपैक्ट डालती है। देन आगे आपका एग्जिस्टिंग राइवल, वेल राइवल तो आपको सबसे ज्यादा डायरेक्टली इंपैक्ट करते हैं जो आपके साथ माल बेच रहे हैं, बिकॉज किस भाव पे वो ऑपरेट करते हैं, किस भाव पे वो बेचते हैं, किस तरीके के फीचर्स देते हैं, वो तो सीधा आप पे डायरेक्टली इंपैक्ट डालते हैं, राइट। उसके बाद आ जाता है नया एंट्रेंट। नया एंट्रेंट का मतलब हो गया नौसिखिया, नया प्लेयर। देखो कभी कभार ऐसा होता है कि नया प्लेयर भी आपको इंपैक्ट कर सकता है, क्योंकि नए प्लेयर का हमेशा इंटेंशन क्या रहेगा कि न्यू एंट्रेंट हमेशा जो है वो एज इन प्राइस कम रखने की कोशिश करेगा या कुछ ना कुछ यूनिक है इसलिए तो इंडस्ट्री में एंटर हो रहा है। और इस पॉइंट ऑफ टाइम पे ऐसा है कि भाई ये बंदा अगर लेट्स से कि कोई ऑन द स्ट्रेटजी लगा दिया तो उस पॉइंट ऑफ टाइम पे मेरी स्ट्रेटजी धरे में धरी रह जाएगी। जैसे कि फॉर एग्जांपल एयरटेल हो गया, वोडाफोन हो गया, इन सब के लिए जो न्यू एंट्रेंट है उसका काम रिलायंस ने किया और रिलायंस जैसे ही आया बॉस वाट लग गई थी। तो हमें ये देखना है कि कितना ज्यादा थ्रेट हम लोग को न्यू एंट्रेंट से है। सर न्यू एंट्रेंट आएगा तो थ्रेट होगा ना, मुद्दा उठता है, आएगा वो तो दूर की बात है, आ सकता है कि नहीं सकता वो पहली बात है। अगर मुझे लगता है कि मेरी ऐसी इंडस्ट्री है जहां पे नए एंट्रेंट्स के लिए बिल्कुल भी बैरियर नहीं है, कभी भी वो लोग अल्टीमेटली इस इंडस्ट्री में एंटर हो सकते हैं, तो at that point of time मुझे हमेशा इनसे थ्रेट रहेगा। लेकिन अगर लेट से कि इंडस्ट्री ऐसी जहां पे भरपूर बैरियर्स है कि यार कोई बंदा आएगा ही नहीं, नई एंट्री में आएगा ही नहीं, तो इन सच केस मैं बोलूंगा कि बॉस अपने सेफ है। सर क्या बैरियर्स हो सकते हैं, हम डिस्कस करेंगे बैरियर्स टू न्यू एंट्री में, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, अच्छे से देखेंगे। लास्ट हो जाता है थ्रेट ऑफ सब्स्टिट्यूट। ऐसे लोग जो अल्टीमेटली आप जैसा प्रोडक्ट तो नहीं बेच रहे, लेकिन कस्टमर्स जो है वो डिसाइड करके हो सकता है कि कभी-कभी उन्हें भी यूज कर सकते हैं, बिकॉज उनको सब्स्टिट्यूट अच्छा लग रहा है, सस्ता मिल रहा है। और मैं तो बोलता हूं कि सब्स्टिट्यूट आपका कोई भी हो सकता है। जैसे कि हमेशा मैं बोलता हूं कि यार अगर बंदा नेटफ्लिक्स का ओनर है तो उसके लिए ऐसा है कि सब्स्टिट्यूट इंस्टाग्राम भी हो सकता है, यूट्यूब भी हो सकता है, खेलकूद भी हो सकता है, अल्टीमेटली टीवी देखना भी हो सकता है, बिकॉज Here Netflix is fighting for the time of the customer and that point of time पे अगर let's say कि वो बंदा कहीं और टाइम डिवोट करने का इंटेंशन रख रहा है जहां पे उसे ज्यादा बेनिफिट दिख रहा है, तो यार नेटफ्लिक्स के लिए तो ये क्या हो गया, एक तरीके से थ्रेट ही हो गया। तो हम लोग के पांच जगह से थ्रेट आ सकते हैं। एक बार ओवरव्यू हम लोग लेते हैं कि एग्जैक्टली ये पांच थ्रेट किस तरीके से हम लोग को इंपैक्ट कर सकते हैं, थोड़े से और एग्जाम्पल डिस्कस करके। आपको ये ध्यान में रखना है कि जिस इंडस्ट्री में आप ऑपरेट कर रहे हो ना, इन पांचों थ्रेट को मिला के ऐसा नहीं हो जाए कि ये भी स्ट्रांग, वो भी स्ट्रांग, ये भी स्ट्रांग और खतरनाक इंपैक्ट कर रहे हैं, तो मतलब यार यहाँ पे तो इंडस्ट्री में कोई प्रॉफिटेबिलिटी होगी नहीं। सप्लायर मेरे को बोलता है कि भाई जिस भाव पे मैं बोलूंगा उस पे लेना पड़ेगा, जैसा मैं बोलूंगा वैसा लेना पड़ेगा। कस्टमर बोलता है जिस भाव पे मैं बोलूंगा बेचना पड़ेगा, जैसा मैं बोलूंगा वैसा बनाना पड़ेगा। राइवल बोलता है कि भाई मैं भी देने के लिए तैयार हूं, मैं तेरे को और अच्छा भी दूंगा। नया एंट्रेंट बोलता है मैं भी आऊं क्या, मैं भी आऊं क्या। और सब्स्टिट्यूट बोलता है कि यार राइवल तुम दोनों इतना क्यों लड़ रहे हो, इस बंदे को तो मैं अपने पास खींच लूंगा। हर जगह से अगर लेट से कि मेरे को टक्कर आ रही है ना, तो ऐसे इंडस्ट्री में दोस्तों मैं तो प्रॉफिट कमा ही नहीं सकता, एकदम सिंपल सा हिसाब है, राइट। सो बेसिकली हम लोग को देखना है कि यार कितना ज्यादा कॉम्पिटिटिव प्रेशर है। इसके स्टेप्स भी वही है, identify the specific competitive pressure जहां से आपको आ रहा है, कितना स्ट्रांग है वो आपको देखना है, एंड then देखना है कि कलेक्टिवली वो आपकी मार्जिन पे कैसे इंपैक्ट कर रहे हैं। ये एक एक्सटर्नल एनालिसिस का बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट बन सकता है, राइट। अब यहाँ पे हम लोग देखेंगे सबसे पहला threat of new entrant. Well, threat of new entrant का मतलब हो गया नौसिखिया। जैसे मैंने आपको बोला, अगर आपकी इंडस्ट्री में इजीली कोई भी नौसिखिया नया नवेला आदमी आ सकता है, मार्जिन गई हाथ से। इस पॉइंट ऑफ टाइम पे आपको कोशिश करनी चाहिए कि आप अपने यहाँ पे बैरियर्स क्रिएट करें कि कोई नया आदमी आए ना। अब बैरियर्स आपके किस फॉर्म में क्रिएट हो सकते हैं, कुछ तो इंडस्ट्री खुद ही क्रिएट कर देता है और कुछ आपको क्रिएट करने पड़ते हैं। जैसे फर्स्ट बैरियर हो गया कैपिटल रिक्वायरमेंट, कि यार मैं टेलीकॉम इंडस्ट्री में ऑपरेट करता हूं, कोई भी छोटा मोटा आदमी आके जो है वो इस पॉइंट ऑफ टाइम पे इस इंडस्ट्री में घुस नहीं सकता है, क्योंकि उसके लिए इतना सारा कैपिटल चाहिए, इतना सारा रिस्क एपेटाइट चाहिए कि हर बंदा सौ बार सोचेगा इस इंडस्ट्री में आने से। इसीलिए अगर आप देखोगे पास्ट की ट्रेंड में तो दस साल में से कितने लोग नए इंडस्ट्री में आए, बहुत ही कम आए, because यहाँ पे इंडस्ट्री ने एक बहुत बड़ा बैरियर क्रिएट करके रखा हुआ है कि कैपिटल जिसके पास ज्यादा रहेगी वही घुस पाएगा, और इसीलिए बड़े बड़े आदमी जो है वो घुस पाते हैं और बहुत ही वो फ्यू एज इन नंबर्स में रहते हैं, राइट। दूसरा हो सकता है इकोनॉमीज ऑफ स्केल, जैसे कि वॉलमार्ट हो गया। वॉलमार्ट ने अपना जो है वो ये बैरियर क्रिएट करके रखा हुआ है। उसने बोल दिया, सिंपल सा हिसाब है, जिसको अल्टीमेटली मेरे सामने स्टोर खोलना है खोलो, मैं मना नहीं करने वाला। तेरे को स्टोर खोलना है खोल, तेरे को किराने की दुकान खोलनी है खोल, लेकिन यार जिस क्वांटिटी का मैं परचेस कर रहा हूं ना, because क्योंकि यूएस में मेरे हजारों स्टोर्स है, क्योंकि ऑल ओवर द वर्ल्ड मेरे हजारों स्टोर्स है, तो जिस क्वांटिटी में मैं परचेस कर रहा हूं ना, उस क्वांटिटी में अल्टीमेटली यहाँ पे कोई और परचेस कर ही नहीं पाएगा। और क्योंकि उस क्वांटिटी में मैं परचेस करके अच्छा खासा डिस्काउंट ऑब्टेन कर रहा हूं, तो वहां पे मेरा सबसे बड़ा फायदा ये हो रहा है कि यार मैं जो है वो जिस भाव पे अल्टीमेटली माल खरीद पा रहा हूं ना, उस पे तो आप कभी खरीद ही नहीं पाओगे। तो आप समझ लो वॉलमार्ट को टक्कर कहने के लिए सबसे बड़ा बैरियर जो उन्होंने क्रिएट करके रखा हुआ है वो है इकोनॉमीज ऑफ स्केल, कि जिस स्केल पे वो ऑपरेट कर रहा है उसके कारण उसको जो है वो अल्टीमेटली सामान इतने सस्ते में मिल रहा है, वो स्केल पे कभी आप ऑपरेट कर पाओगे नहीं शुरुआत में, और वहां पे आप कभी भी उससे कम प्राइस तो जो है वो सेट कर पाओगे नहीं। फिर एक हो जाता है product differentiation. Now what is product differentiation?
कि यार मैं प्रोडक्ट इतना यूनिक बेच रहा हूं कि मुझे लगता है कि सामने वाला बंदा कहीं और जाने ही नहीं वाला है, बिकॉज वो यूनिकनेस किसी और के यहाँ पे आ ही नहीं सकती। जैसे कि एप्पल का एम वन चिप हो गया, परफॉर्मेंस के मामले में इतना मक्खन है, इतना स्मूथ है कि आप कोई भी हाई लेवल की गेमिंग कर लो, कभी आपका लैग नहीं मारेगा। आपको फाइल ट्रांसफर करनी है, कभी भी ज्यादा टाइम नहीं लेगा। आप डेफिनेटली ये वाले एक्सपीरियंस जो है वो विंडोज और एप्पल के लैपटॉप को देख के कर सकते हो। तो वहां पे एप्पल ने अपने लिए इतना मस्त जो है वो प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन क्रिएट किया हुआ है कि सिर्फ मैं ही बेच पाऊंगा, कोई और अल्टीमेटली बेच पाएगा ही नहीं, बिकॉज मैंने यूनिकली अपना एक पेटेंटेड एम वन चिप बना के रखा हुआ है, राइट। फिर आपका आ जाता है next which is switching cost. Switching cost का मतलब ये हो गया कि मेरा जो एग्जिस्टिंग कस्टमर है नए एंट्रेंट के आने के कारण कितना इजीली स्विच कर सकता है, वो मुझे यहाँ पे देखना है। जैसे कि फॉर एग्जांपल लेट से कई जिम ओनर्स होते हैं जो पहले से आपको साल भर की जो है वो फीस देने बोलते हैं, जहां पे वो आपके लिए स्विचिंग कॉस्ट बढ़ा देते हैं, क्योंकि कहीं पे अगर आपने साल भर का जिम लगाया है और वहां पे कोई अगर नया जिम ओपन कर रहा है तो आप डेफिनेटली स्विच नहीं करोगे। लेकिन यही अगर लेट से आप महीने के महीने कहीं मेंबरशिप पे कर रहे हो और अल्टीमेटली फिर कोई नया अगर आदमी आता है तो आपके लिए स्विचिंग कॉस्ट तो बहुत ही लो है, डेफिनेटली एक बैरियर के तौर पे एक्ट नहीं करेगा। फिर हो जाता है ब्रांड आइडेंटिटी। आपने ब्रांड की अपनी इतनी अच्छी इमेज बना ली है कि कस्टमर बोलता है यार तू होगा अच्छा, नए एंट्रेंट को बोलता है तू होगा अच्छा, लेकिन मेरे को तो यही ब्रांड का चाहिए बिकॉज मेरे को अल्टीमेटली इस ब्रांड से प्यार है। अब ये नाइकी की बात कर लो, आप एप्पल की बात कर लो, या जो भी ब्रांड लवर्स की बात कर लो जिनकी अपने अपने फैन पेज होते हैं, रोलेक्स की बात कर लो, तो इन सच केस इन्होंने एक अच्छा बैरियर क्रिएट करके रखा हुआ है। फिर हो जाता है access to distribution channel and possibility of aggressive retaliation. जैसे कि फॉर एग्जांपल एक नया एंट्रेंट आया, उसने जो है वो जैसे ये बहुत अच्छा जो है वो एशियन पेंट्स ने किया हुआ था कि अपने डिस्ट्रीब्यूशन चैनल में उन्होंने मेक श्योर कर दिया था कि यार ये नया एंट्रेंट कभी भी ना इनको एज एन टारगेट कर ही नहीं पाए। तो जैसे उस पॉइंट ऑफ टाइम पे जेएसडब्ल्यू पेंट्स जो है वो ये होलसेलर्स और डीलर्स के पास गया था, बोला हमारा पेंट रख लो, अच्छा मार्जिन देंगे, ये भी देंगे, वो भी देंगे, आप बोलो जो देंगे। और उस वक्त एशियन पेंट्स बहुत ज्यादा डोमिनेट कर रहा था। उसने एक सीधा जो है वो शर्त रखी थी डीलर्स के सामने कि सुनो भाई, या तो जेएसडब्ल्यू का पेंट्स बेचना या मेरा बेचना, ये दोनों के साथ बेचोगे तो मेरे को नहीं चलेगा। और वहां पे डीलर्स बोले कि सर आपका पेंट थोड़ी ना हम छोड़ेंगे। तो यहाँ पे हम लोग ने क्या कर दिया, हमारे एंट्रेंट के लिए एक बैरियर क्रिएट कर दिया कि मेरा डिस्ट्रीब्यूशन जो चैनल है जहां से जनता माल खरीदती है उसी को मैंने वश में कर लिया, क्योंकि वो सामने वाला बंदा मेरे को पता है कि कहीं और नहीं जाएगा, क्योंकि मैं डोमिनेट कर रहा हूं। तो इस पॉइंट ऑफ टाइम पे कस्टमर मेरा ही खरीद रहा है और तो सामने वाला बंदा हमेशा मेरा माल अपने यहाँ पे दुकान में रखना चाहेगा। तो ये आपने डिस्ट्रीब्यूशन चैनल में क्या कर दिया, थोड़ा सा लिमिट क्रिएट कर दिया, राइट। एंड लास्ट में हो गया possibility of aggressive retaliation. Aggressive retaliation का मतलब ये होता है गुहारना, धमकाना, डराना, कि अगर कोई नया एंट्रेंट आया ना तो आप इतना गंदे तरीके से उसको धमकाओ कि कोई और कल जाके आने की कोशिश ना करे। जैसे कि फॉर एग्जांपल नया एंट्रेंट आके बोलता है कि यार इन्होंने 400 का माल रखा हुआ है, मैं 300 में बेचूंगा, आप सीधा 100 में बेचना चालू कर दो।
सर हम कैसे सौ में बेचेंगे? अरे इतने साल आपने कुछ पुण्य कमाया है, कुछ प्रॉफिट कमाया है, रिजर्व्स होंगे, एक बार के लिए लॉस इनकर कर लो, बट ये मेक श्योर करना कि इतना अच्छा एग्जाम्पल सेट हो जाए कि इस पॉइंट ऑफ टाइम पे कभी कोई नया एंट्रेंट घुसने की कोशिश ना करे। प्लस सौ रुपए में तो आपका माल बेचो ही एक बार कुछ टेम्पररी फेज के लिए, इतना ज्यादा मार्केटिंग करो कि कभी नया वाला बंदा अपना नाम बना ही ना पाए। That is possibility of aggressive retaliation. सिर्फ एक धमकी जो है वो सामने वाले को रोक देगी, ये काफी है। These all act as a barriers for a new entrant, right. उसके बाद हम लोग का नेक्स्ट टॉपिक आ जाता है सेम पोर्टर्स फाइव फोर्सेस में बार्गेनिंग पावर ऑफ बायर्स। जैसे कि मैं आप हमेशा बोलता हूँ यार, आज के जो जमाने हैं उसके अंदर बार्गेनिंग पावर ऑफ बायर्स बहुत ज्यादा स्ट्रांग हो चुकी है। It is due to awareness. पहले ऐसा होता था कि जब मैं इंश्योरेंस खरीदने जाता था तो उस पॉइंट ऑफ टाइम पे ऐसा है कि दो चार इंश्योरेंस कंपनी के बारे में मुझे पता होता था, उनकी पॉलिसीज के बारे में पता होता था, तो मेरे लिए ऐसा नहीं था कि भाई कहां पे कौन सबसे सस्ते प्रीमियम में सबसे अच्छा सबसे अच्छी क्लेम रेशियो वाला इंश्योरेंस मुझे बेच रहा है। फिर आ गया पॉलिसी बाजार, जिसने बोला सर आप क्यों टेंशन ले रहे हो, हम करेंगे ना आपके लिए। हम एक काम करते हैं, आपको जितने भी इंश्योरेंस कंपनी जो भी प्रीमियम में अल्टीमेटली इंश्योरेंस बेच रही है ना, सब कंबाइन करके आपको पकड़ा देते हैं, और उसके बाद आप क्या करना, आपके हिसाब से डिसाइड कर लो कौन सी इंश्योरेंस आपको अच्छी लगती है कौन सी नहीं लगती है। यही आपका मेक माई ट्रिप आके बोल दिया, सर आप क्यों जो है वो एक एक एयरप्लेन को पूछ रहे हो प्राइस क्या है प्राइस क्या है, मैं दे देता हूं ना आपको। तो बायर जितना ज्यादा अवेयर होगा ना उतना उसकी बार्गेनिंग पावर बढ़ेगी, because फिर वो क्या कर सकता है, कंपटीशन से चीजें डिमांड कर सकता है। अगर मेरे को पता है कि इस पूरे सूरत के अंदर, let's say कि इस पूरे एरिया के अंदर दस जन है जो ये वाली चीज बेच रहे हैं, और वहां पे मुझे ऐसा देखना है कि यार ये दस जन का मेरे को सबका सब पता है क्या फीचर्स दे रहे हैं क्या प्राइस दे रहे हैं, तो मैं वहां पे जाके बोलूंगा ना सर ये वाला बंदा तो इतना दे रहा है ऐसा दे रहा है, आपको भी ऐसा करना चाहिए। तो उनकी बार्गेनिंग पावर बढ़ जाती है ड्यू टू अवेयरनेस। इंश्योरेंस हो, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री हो, उसके लिए कार्स 24 हो गया, ये सब के कारण क्या हो गया है, बायर्स की बार्गेनिंग पावर बहुत ज्यादा स्ट्रांग हो गई है, because they know कि भाई असल भाव क्या है प्रोडक्ट का। तो ये बार्गेनिंग पावर ऑफ बायर्स की बात हो जाती है कि बायर्स को अगर फुल नॉलेज रहेगा प्रोडक्ट का, उसके सब्स्टिट्यूट्स का, तो वो बंदा बार्गेन करेगा, क्योंकि उसको पता है कि भाई कौन किस भाव में कितना कैसे क्या कहां पे बेच रहा है। और खास करके ये ज्यादा तब हो जाएगा जब आपका प्रोडक्ट जो है वो बहुत महंगा बिक रहा है, तो बायर सोच के डिसाइड करेगा। जैसे हम चिप्स खरीदने जाते हैं तो चार दुकान में नहीं पूछते कि भाई चिप्स कितने की है, लेकिन अगर हम लोग लेट से कि कोई टीवी खरीदने जा रहे हैं तो उस पॉइंट ऑफ टाइम पे ज्यादा इंक्वायरी मारते हैं। तो जितना ज्यादा बड़ा आपका प्रोडक्ट रहेगा उतना ज्यादा बायर की इंक्वायरी होने के चांसेस बढ़ जाएंगे, राइट। फिर हम लोग का नेक्स्ट आ जाता है बार्गेनिंग पावर ऑफ सप्लायर। जैसे कि मैंने आपको बोल दिया कि सप्लायर अल्टीमेटली ये हो गया कि जितना ज्यादा स्केर्स है उतना ज्यादा वो आपके ऊपर जो है वो एज एन बार्गेनिंग पावर रखेगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल हम टैक्सी ड्राइवर्स का ले सकते हैं, they have a very good bargaining power over Ola, Rapido और उबर। अब इनमें क्या होता है कि ओला अल्टीमेटली लेट्स से कि अगर मैं चला रहा हूं और मुझे ऐसा है कि यार अभी इस पॉइंट ऑफ टाइम पे ओला से कोई राइड नहीं मिल रही है, मैं रैपिडो पे शिफ्ट हो जाऊंगा, रैपिडो से भी नहीं मिल रही उबर पे शिफ्ट हो जाऊंगा। मेरे को तो तीनों ही एप्लीकेशन पे जो है वो एक्सेस है और किसी ने भी मेरे लिए बैरियर क्रिएट नहीं करके रखा हुआ है। Now I am a service provider to these all companies, but मैं जहां चाहूं जैसे चाहूं जब चाहूं शिफ्ट हो सकता हूं, because हम लोग स्केर्स है और ये कंपनीज को तो ड्राइवर्स की जरूरत है इस पॉइंट ऑफ टाइम पे, राइट। देन आ गया आपका नेचर ऑफ राइवलरी, कि एग्जिस्टिंग जो कंपटीशन है जो अभी इस पॉइंट ऑफ टाइम पे प्लेयर है वो कितने ज्यादा इंटेंस है, राइट। अब देखो एकदम सिंपल सा है, कि राइवलरी जो है वो एक बहुत ही बुरी चीज आपके लिए क्रिएट करती है, जिसको हम बोलते हैं प्राइस वॉर। और ये प्राइस वॉर होने के चांसेस कब कम होते हैं, कब ज्यादा होते हैं, उसके बारे में हम बात करेंगे। जैसे ये चार्ट में दिया हुआ है, अगर आपके यहाँ पे कोई इंडस्ट्री लीडर एग्जिस्ट करता है तो वो अल्टीमेटली डिसाइड करेगा क्या प्राइस होगा। आप कितना भी लड़ लो, अल्टीमेटली उसने बोल दिया कि इस मार्केट के अंदर ये प्राइस रहने वाला है, that is full and final. तो अगर आपके इंडस्ट्री में कोई लीडर एग्जिस्ट करता है तो प्राइस वार होने के चांसेस थोड़े कम हो जाते हैं। लेकिन अगर लेट से ऐसे बहुत सारे लीडर एग्जिस्ट करते हैं, चार पांच जगह पे ऐसा है कि भाई बड़े बड़े प्लेयर ऑपरेट कर रहे हैं, तो यहाँ पे तो ऐसा है कि कोई अकेला प्राइस डिसाइड कर ही नहीं रहा है, तो उस पॉइंट ऑफ टाइम पे भरपूर प्राइस वॉर होगा, कम कम करने की सब कोशिश करेंगे, लड़ाई होगी, और इससे फायदा किसको होगा, ग्राहक को होगा। तो आपको देखना है कि यार कंपटीशन के अंदर कोई इंडस्ट्री लीडर एग्जिस्ट कर रहा है क्या, अकेला ही अगर है तो उस पॉइंट ऑफ टाइम पे उस इंडस्ट्री में मैं बोलूंगा कि यार ये जो बंदा लीडर है ना, जो प्राइस रखता है मुझे भी वही रखनी पड़ेगी। लेकिन अगर चार ऐसे लीडर है तो भरपूर प्राइस वॉर होने वाला है। लेकिन आप इस प्राइस वॉर से अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकते हो। सर कैसे? डिफरेंशिएट करके। आप बोलो कि यार मैं इनके जंग में लड़ी क्यों रहा हूं, ये बंदे जो है वो भले ही जो भाव पे बेच रहे हैं मुझे फर्क नहीं पड़ता है, मैं इनसे कुछ अलग बेचूंगा तो कस्टमर अल्टीमेटली अपना भाव डिसाइड करेगा कि यार ये कुछ अलग दे रहा है, इस प्राइस पे मेरे को इससे ले लेना चाहिए। तो अगर मैं डिफरेंशिएट कर सकता हूं तो उस पॉइंट ऑफ टाइम पे मैं बोलूंगा अरे प्राइस वॉर को मैं अवॉइड कर सकता हूं, राइट। एंड फिर उसके बाद हम लोग का नेक्स्ट पार्ट बन जाता है which is कि लेट से डिफरेंशिएट अगर मैं कर पा रहा हूं तो मैं अपनी प्राइस सेट कर पाऊंगा। जैसे एमिरेट्स हो गया, अपना प्राइस सेट करता है कि वहां पे वो पूछता नहीं कि अरे इंडिगो तेरा प्राइस कितना है, अरे एयर एशिया तेरा प्राइस कितना है, मैं बताऊंगा क्योंकि मैं मेरे कस्टमर को अल्टीमेटली घर से पिक कर रहा हूं, मैं मेरे कस्टमर्स को एयरपोर्ट पे अपना लॉन्च दे रहा हूं, मैं अपने यहाँ पे जो है वो सब कुछ खाना पीना सब कुछ दे रहा हूँ, और उसके बाद उसका खुद का कैबिन दे रहा हूँ, अरे इतनी सारी चीजें दे रहा हूँ, तो तेरे से पूछूंगा क्या प्राइस क्या रखनी है, मैं मेरे हिसाब से रखूंगा because मेरी अपनी जनता है, राइट। तो अगर आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हो तो प्राइस वॉर थोड़ा सा अवॉइड हो जाएगा। लेट्स से कि अगर डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते तो भाई आप प्राइस वॉर के लिए तैयार हो, बिकॉज उस पॉइंट ऑफ टाइम पे आपको भरपूर जो है वो अल्टीमेटली फाइट मारनी पड़ेगी, राइट। अब देखो कितना ज्यादा इंडस्ट्री में एग्जिस्टिंग राइवलरी इंटेंस है वो कई बातों पे निर्भर करता है। जैसे इंडस्ट्री लीडर अगर एग्जिस्ट करता है तो कितनी भी इंटेंसिटी हो, अगर अकलौता आदमी है तो वो प्राइस जो है वो डोमिनेट करेगा, उसके हिसाब से अपने को प्राइसिंग रखनी पड़ेगी। लेकिन अगर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है तो अकॉर्डिंगली जो है वो आप आ, सब लोग मिलकर फाइट करोगे प्राइस वॉर के लिए। अगर नंबर ऑफ कंपटीशन बहुत ज्यादा है, बहुत बड़े बड़े प्लेयर है, डेफिनेटली प्राइस वॉर होगा। अगर बहुत ही कम है और उसमें एक जन ही जो है वो दबदबा रख रहा है तो प्राइस वॉर कम होगा। फिक्स्ड कॉस्ट बहुत मायने रखती है। सर फिक्स्ड कॉस्ट क्यों मायने रखती है? क्योंकि ये आपका सप्लायर इंडस्ट्री से एग्जिस्ट करेगा कि नहीं करेगा उस बात पे सीधा इंपैक्ट डालती है। सर कैसे? वेल, सिंपल सी बात है कि अगर मेरा इस पॉइंट ऑफ टाइम पे फिक्स्ड कॉस्ट बहुत ज्यादा आ रहा है, राइट, फिक्स कॉस्ट बहुत ज्यादा आ रहा है, मतलब क्या कि अगर मैं एक बार प्लेन उड़ाता हूं ना तो वो प्लेन उड़ाने का जो ऑपरेटिंग कॉस्ट है वो दस लाख रुपए आ रहा है।
तो वहां पे मेरा 10 लाख का ब्रेक इवन तभी कवर होता है जब प्लेन की एक एक सेट जो भी है वो फुल होती है, मतलब एक एक सीट आपकी जो है वो फुल होती है। और वहां पे अगर लेट से कि मैं ये फिक्स कॉस्ट 10 लाख की इनकर कर रहा हूं और आधी प्लेन ही मेरी बुक हो रही है, तो मैं तुरंत क्या करूंगा, जो आधी प्लेन बुक नहीं हुई है उसके लिए प्राइसेस गिरा दूंगा, और ऐसा आपका कॉम्पिटिशन हमेशा करेगा। तो यहाँ पे ये लोग ये बोल रहे हैं कि भाई जहां पे कंपटीशन बहुत बड़ा फिक्स कॉस्ट इनकर कर रहा है, तो अगर उसकी कभी कैपेसिटी फुलफिल नहीं हुई है तो वो कैपेसिटी को फुलफिल करने के लिए प्राइसेस गिरा देगा, और उसके चक्कर में लड़ाई फिर से ये प्राइस वॉर्स की शुरू हो जाएगी। और वही अगर लेट्स से इंडस्ट्री में ऐसा नहीं हो रहा है तो ये अवॉइड हो जाएगी, वेरी सिंपल, राइट। फिर हो गया एग्जिट बैरियर, कि भाई आपके इंडस्ट्री में एग्जिट बैरियर कितने एग्जिस्ट करते हैं, बिकॉज वो भी राइवल्स को इंटेंस बनाते हैं। जैसे 10 राइवल है, 10 के 10 लोगों ने 10-10 करोड़ के खर्चे किए हुए, 10 के 10 लोगों ने जो है वो इज्जत दाव पे लगाई हुई है, 10 के 10 लोगों ने जो है वो अल्टीमेटली बाहर से पैसा उठाया हुआ है। और इस पॉइंट ऑफ टाइम पे ऐसा है कि भाई सिचुएशन ऐसी आके रखी हुई है कि वो छोड़ना तो चाहते हैं बट सोच रहे कि यार इतना सारा पैसा लगा हुआ है, अगर छोड़ेंगे तो इनके पैसे वापस कैसे करेंगे, अपने तो डूब जाएंगे पूरा, फिर से लड़ते 4-5 महीने और लगेंगे, हमको लगता है प्रॉफिटेबल हो जाएंगे, टर्न अराउंड करते हैं, बट लड़ते हैं यार, निकलते नहीं है। तो जितना ज्यादा आपका इन्वेस्टमेंट हुआ रहेगा किसी बिजनेस में, उतना ज्यादा उस इन्वेस्टमेंट में एग्जिट बैरियर्स होंगे, आप निकलना नहीं चाहोगे। और जितने ज्यादा लेट्स से कि एग्जिट बैरियर्स बहुत लोगों के लिए है, तो उतना ज्यादा आपका इंटेंस राइवलरी होता जाएगा, लोग बढ़ते जाएंगे बढ़ते जाएंगे इंडस्ट्री के अंदर, सब आपका कॉम्पिटिशन जो है वो यहाँ पे बढ़ता जाएगा, राइट। फिर एक हो गया प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन, ये मैंने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया। If you want to isolate yourself कि भाई मेरे को ये प्राइस वॉर में नहीं रहना, कुछ अलग कर लो, तो आपको प्राइस वॉर में बिल्कुल भी अल्टीमेटली इंपैक्ट नहीं होगा। स्लो ग्रोथ, स्लो ग्रोथ का इज वेरी सिंपल, बहुत अच्छा ये कॉन्सेप्ट है। ये बोलता है देख भाई किसी इंडस्ट्री में तू ऑपरेट कर रहा है, कितने राइवल्स होंगे, 10 राइवल्स है, चल 10 राइवल्स है तो भी तू सह लेगा अगर इंडस्ट्री अच्छा कर रही है तो, लेकिन अगर इंडस्ट्री स्लो डाउन हो गई है तो उस पॉइंट ऑफ टाइम पे देखो सफर करना पड़ेगा। तो स्लो ग्रोथ का मतलब ये हो गया कि यार लेट से कि इंडस्ट्री बहुत मस्त ग्रो कर रही है तो भले ही 10 जन हो, 10 के 10 मिलकर कमाओगे, बिकॉज इंडस्ट्री अगर ग्रो करेगी तो सबको थोड़ा थोड़ा मिलता जाएगा। लेकिन इंडस्ट्री बहुत ही ऐसे धीरे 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 स्लोली ग्रो कर रही है, तो वहां पे आपको अल्टीमेटली ऐसा देखना पड़ेगा, एक तो इंडस्ट्री भी स्लो ग्रो कर रही है, ऊपर से कॉम्पिटिशन इतना है कि बॉस कैसे अपने झेलेंगे, इससे अच्छा तो अपने निकल जाते हैं। तो ये कुछ बातें ऐसी है जो राइवलरी पे इंपैक्ट डालती है, एग्जिस्टिंग राइवल्स पे इंपैक्ट डालती है। एंड आखिरी दोस्तों होता है threat of substitute. Now what is threat of substitute? Well, threat of substitute का मतलब ये हो गया, जैसे मैंने आपको कहा Instagram के लिए थ्रेट हो गया, gaming, Netflix, YouTube, sleep, Spotify, ये भी आपके ऊपर जो है वो इंपैक्ट डाल सकते हैं। अगर सब्स्टिट्यूट बहुत ही सस्ता है, बहुत ही अच्छा है, तो बॉस आपके वो कस्टमर्स छीन के लेके जा सकता है। तो हम लोग को देखना है कि ये पांचों फोर्सेस मेरे पे कितना ज्यादा इंपैक्ट डाल रही है। आई होप आपको जो है वो क्लियर है, राइट। देन आते हैं हम लोग नेक्स्ट पार्ट पे, which is attractiveness of industry. हमें देखना है कि वो इंडस्ट्री अट्रैक्टिव है कि नहीं, उसके लिए कुछ फैक्टर्स हम लोग को देखने पड़ेंगे। ये फैक्टर्स हम लोग को याद कर लेने हैं। सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक अभी हम लोग ने कवर किया which is Porter's five forces. बहुत ज्यादा मैं कॉन्फिडेंट हूं कि यार एमसीक्यूज उससे जो है वो यूजुअली पूछे जाते हैं, तो बिल्कुल आसार उसके बैठते हैं, राइट। अब यहाँ पे मैं चेक कर रहा हूँ थोड़ा सा अलग पर्सपेक्टिव से कि मेरी इंडस्ट्री अट्रैक्टिव है कि नहीं।
तो इधर मैं क्या चेक कर रहा हूँ, मेरी इंडस्ट्री और ज्यादा ग्रो कर पाएगी कि नहीं पाएगी, क्या फ्यूचर में इंडस्ट्री मेरी बचेगी कि नहीं बचेगी, खत्म तो नहीं हो जाएगी ना, क्या इस पॉइंट ऑफ टाइम पे जो कंपटीशन है वो इतनी ज्यादा है कि मेरे को प्रॉफिटेबिलिटी बिल्कुल नहीं होगा, या ठीक है यार मैनेज हो जाएगा, प्रॉफिटेबिलिटी जो है वो एज एन अपने निकाल ही लेंगे। क्या मेरे इंडस्ट्री के अंदर जो है अल्टीमेटली जो भी प्रॉफिटेबिलिटी है वो मेरे ये जो पांच फोर्सेस है उसके कारण इंपैक्ट होने वाली है, तो किस हद तक होने वाली है। क्या मेरे इंडस्ट्री में कुछ ऐसे ड्राइविंग फोर्सेस है? सर ड्राइविंग फोर्सेस क्या होते हैं? वेल, ऐसे फैक्टर्स है जो आपकी इंडस्ट्री में उड़ान भरते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल हो सकता है कि न्यूक्लियर फैमिली का जो कॉन्सेप्ट है वो हाउसिंग मार्केट के लिए एक ड्राइविंग फोर्स हो। क्यों सर? क्योंकि पहले सब लोग घर में एक साथ रहना चाहते थे, अब अलग अलग रहना चाहते हैं, तो रेंट भी आपके जो है वो अल्टीमेटली बढ़ेंगे, सबका अलग अलग घर होगा। साथ ही साथ क्योंकि सब अपने अलग अलग घर में रहना चाहते हैं तो उस पॉइंट ऑफ टाइम पे लोग नया घर खरीदेंगे, तो it is a driving forces. वैसे ही आपका आज इस पॉइंट ऑफ टाइम पे ई व्हीकल का कॉन्सेप्ट जो है वो ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री के लिए ड्राइविंग फोर्सेस है, तो वो हम लोग को देखना पड़ेगा कि इंडस्ट्री के ड्राइविंग फोर्सेस किस तरीके से प्रॉफिटेबिलिटी पे इंपैक्ट डालेंगे। वेल, हमारी कॉम्पिटिटिव पोजीशन क्या इंडस्ट्री में, whether we are stronger और अ वीकर प्लेयर। वेल, हम लोग जो राइवल्स वीक है उनकी अल्टीमेटली लेट से कि कुछ फायदा उठा सकते हैं क्या? मेरा राइवल है जिससे कस्टमर माल नहीं खरीद रहे, मैं उनको बुला के बोल सकता हूँ क्या कि भाई मेरा माल खरीदना चालू कर दे, या किसी वे में मैं उनको अट्रैक्ट कर सकता हूँ क्या? क्या जो भी ऐसे फैक्टर्स जो इंडस्ट्री को अनअट्रैक्टिव बना रहे हैं, क्या उन फैक्टर्स को मैं काउंटर कर सकता हूं, डिफेंड कर सकता हूं क्या? रिस्क कितना है इस इंडस्ट्री के फ्यूचर को लेके, अनसर्टेनिटी कितनी है, कितना ज्यादा प्रॉब्लम सीवियर है, और लास्ट में यार अगर मैं इसमें बना रहा ना तो अल्टीमेटली मेरे बाकी बिजनेसेस में अच्छा होगा कि नहीं होगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल अडानी का जो मुंद्रा पोर्ट है, जब लेट्स से कि इनिशियली गवर्नमेंट ने बोला था कि अडानी जी हमारे लिए मुंद्रा पोर्ट खोलोगे कि नहीं खोलोगे, तो यार they said कि भाई हम खोलेंगे, भले ही मुंद्रा पोर्ट में हम लोग की ट्रांजेक्शन जो है वो उतनी ज्यादा काम नहीं आएगी, बट मेरे को ये वाली बात श्योरली पता है कि मेरे बाकी जो बिजनेसेस है उसमें मेरी लॉजिस्टिक्स को बहुत ज्यादा हेल्प हो जाएगी अगर पोर्ट हमारा खुद का रहा तो। तो कभी कभार किसी बिजनेस में लॉस में रहना पड़ता है ताकि हमारे बाकी जो बिजनेस है उनमें जो हम प्रॉफिट कमा रहे हैं उसको एज इन बरकरार रख सके। तो ये सारे फैक्टर्स के बेसिस पे मुझे डिसाइड करना है कि इंडस्ट्री अट्रैक्टिव है कि नहीं। दोस्तों आपको एक मैं बात बता दूं, इंडस्ट्री अट्रैक्टिव है कि नहीं ये रिलेटिव कॉन्सेप्ट है। सर रिलेटिव कॉन्सेप्ट है मतलब, अरे ये डिपेंड करता है कि बॉस किसके लिए अट्रैक्टिव है और किसके लिए अनअट्रैक्टिव है। कोई ऐसा फर्म है जो लीडर है, प्रॉफिटेबल है और उसमें ऐसा है कि दो चार ऐसे फैक्टर्स हो रहे हैं जो बाकी के लिए थ्रेट्स है बट मेरे लिए फायदे वाले हैं, जैसे दो चार कॉम्पिटिशन जो है वो जा रही है, मेरे लिए बहुत फायदेमंद है, मेरे लिए अट्रैक्टिव है। हो सकता है कि भाई कोई ऐसे फैक्टर्स हो जो किसी और के लिए अनअट्रैक्टिव हो, तो आपको वो परसेप्शन में जाके डिसाइड करना है कि रिलेटिव फैक्टर किस तरीके के है। और यहाँ पे हम लोग का बेसिकली दोस्तों इंडस्ट्रियल एनालिसिस भी खत्म होता है। लास्ट में कुछ आपके फाउंडेशन के टॉपिक का ही जैसे टॉपिक हो गया विच इज एनवायरमेंटल एनालिसिस, जिसके अंदर हम लोग एक तो पेस्टल एनालिसिस करते हैं और दूसरा ग्लोबलाइजेशन के बारे में हम बात करते हैं। वेल पेस्टल एनालिसिस की अगर हम बात करें तो एक एग्जाम्पल सीधा सा ले लेते हैं, उसके बाद कुछ और डिस्कस कर लेंगे।
पेस्टल का मतलब क्या हो गया? वेल, हम यहाँ पे छह फैक्टर्स को एनालाइज कर रहे हैं, political, environmental, social, technological, legal और लेट्स से कि इकोनॉमिकल। अब अगर हम लोग यहाँ पे बात करें स्नैपचैट के व्यू पॉइंट से, एक ऐसा एप्लीकेशन हो गया जहां पे आप स्नैप्स भेज सकते हो, जहां पे आप स्ट्रीक क्रिएट कर सकते हो, तो वहां पे पॉलिटिकल एनवायरनमेंट किस तरीके से आपको इंपैक्ट करेगा? वेल, आज के टाइम पे जो गवर्नमेंट के स्ट्रिक्ट लॉज है डेटा प्रोटेक्शन को लेके, सीधा वो आपकी एप्लीकेशन को इंपैक्ट करता है। आज के टाइम पे लेट्स से कि गवर्नमेंट के जो लॉज है डेटा रेगुलेशन को लेके कि भाई आप जो है वो कस्टमर्स का डेटा कहीं और यूज नहीं कर सकते, आप हमारे खिलाफ कोई ऐसी फलाना ठिकाना रील डलवा नहीं सकते या लोगों को डालने दे नहीं सकते, तो ये सारी रेगुलेशंस आपके इंपैक्ट डालती है। तो ये पॉलिटिकल एनवायरनमेंट हो गया कि आपके देश के सरकार आपके बिजनेस के टुवर्ड्स क्या सोचती है, आपके देश की सरकार बाकी देशों के साथ कैसा रिश्ता रखती है, आपके देश की सरकार क्या पॉलिसीज ला रही है, क्या नियम ला रही है, इसका आपके बिजनेस के ऊपर क्या प्रभाव पड़ रहा है। जब ये आप एनालाइज करने की कोशिश करोगे तो मैं बोलूंगा भाई तू पॉलिटिकल एनवायरनमेंट को एनालाइज कर रहा है। फिर आपका दूसरा हो जाता है which is economic environment. Well what is economic environment? Economic environment का मतलब हो गया कि मेरे देश की इकोनॉमी कैसा परफॉर्म कर रही है। इंडियन मार्केट को ले लेते हैं, सर सब पैसा छाप रहे, सबका पर कैपिटा इनकम बढ़ रहा है, सर सब लोग अल्टीमेटली यहाँ पे अच्छा खासा पैसा कमा रहे हैं, सर हमारे देश के अंदर जीडीपी खतरनाक जा रही है, इससे क्या फायदा होगा स्नैपचैट को? वेल, जब सब लोग पैसा कमाते हैं मतलब कहीं ना कहीं देश के अंदर सब बिजनेस अच्छा कर रहे होंगे, कंज्यूमर्स अगर लेट्स से कि पैसा खर्च कर रहा है तो बिजनेसमैन को ही जा रहा है, और बिजनेसमैन एडवर्टीजमेंट का बजट बढ़ाएगा। बिजनेसमैन अगर एडवर्टीजमेंट का बजट बढ़ाएगा तो वो स्नैपचैट को बोलेगा कि यार मेरे को और स्लॉट चाहिए और अल्टीमेटली आप मेरे से पैसा ले लो और मेरे एड्स जो है वो वहां पे शोकेस करने का मुझे मौका दो, और इससे स्नैपचैट का रेवेन्यू बढ़ेगा। तो ये एक इकोनॉमिक फैक्टर हो गया कि आपके देश की फॉरेन करेंसी, आपके देश का जो जीडीपी है, आपके देश के जो लोगों की इनकम है वो किस तरीके से अल्टीमेटली बढ़ रही है या घट रही है। फिर हो गया सोशल एनवायरनमेंट कि मेरे देश की जनता, मेरे देश की सोसाइटी किस तरीके से मेरे बिजनेस के बारे में सोचती है या अल्टीमेटली मेरे बिजनेस को उसको यूज करना चाहती है। जैसे अभी इस पॉइंट ऑफ टाइम पे इंडिया का जो यंग पॉपुलेशन है स्नैपचैट के लिए तो खतरनाक एडवांटेज हो गया कि यार यही मेरा मार्केट है जहां पे मेरे को खोलना है। लेकिन आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कि दौरान में जब लेट्स से कि आपके आंख को लेके जो है वो बहुत सारे डिसीजेस होंगी या लेट्स से कि बहुत ज्यादा मेंटल हेल्थ पे इंपैक्ट आएगा, तो इसके कारण सोसाइटी का अप्रोच आपके बिजनेस के टुवर्ड्स बदलेगा, और क्योंकि सोसाइटी का अप्रोच आपके बिजनेस के टुवर्ड्स बदलेगा तो उस पॉइंट ऑफ टाइम पे हो सकता है कि स्नैपचैट के लिए एक थोड़ा सा थ्रेट हो कि यार यार लोग तो बहुत ज्यादा मेंटली अवेयर हो गए कि ज्यादा जो है वो सोशल मीडिया का यूज नहीं करना चाहिए, लोग जो है वो अपनी आंखों को बचाने की कोशिश कर रहे हैं कि और ज्यादा जो है वो खराब नहीं होनी चाहिए, तो मेरे तो यूजर बेस कम हो रहे हैं। तो ये सोशल हो गया, सोसाइटी हो गया कि वो किस तरीके का एटीट्यूड रखती है, कैसे वैल्यूज रखती है, क्या सोचती है, वगैरह वगैरह वगैरह। Technological environment, technological environment sir, अरे आज के टाइम पे एआई का आना हो गया, या आप समझ लीजिए कि भाई आज के टाइम पे बिटकॉइन का आना हो गया, या ऑनलाइन पेमेंट होनी हो गई, ये सारी बातें हर बिजनेसेस पे इंपैक्ट डालती है। कुल मिला के आपके आसपास के जो भी टेक्नोलॉजिकल चेंजेस हो रहे हैं वो कैसे आप पे इंपैक्ट डाल रहे हैं, ये हो गया आपका टेक्नोलॉजिकल एनवायरनमेंट। जैसे स्नैपचैट के लिए जो है वो ऑगमेंटेड रियलिटी जो है वो बहुत ज्यादा एक बड़ा डिसीजन हो गया कि अपने फिल्टर थोड़ा सा और इंप्रूव करे, लोगों को थोड़ा सा और रियल फील कराए, हमारे एल्गोरिदम के अंदर जो है वो एज इन लोगों को थोड़ा सा पर्सनलाइज कंटेंट डिलीवर करने की कोशिश करे, राइट। साइबर सिक्योरिटी को लेके हम लोग को और ज्यादा जो है वो टेक्नोलॉजिकली स्ट्रिक्ट होना पड़ेगा, लोग अपना लेट्स से कि एक्सपीरियंस रियल टाइम में शेयर कर पाए। तो ये सारी बातें आपके जो है वो टेक्नोलॉजिकल हो गया कि यार फाइव जी आ रहा है, क्यों ना इस नेट का फायदा उठाया जाए, लोगों को जो है वो और बेहतर स्ट्रीमिंग का एक्सपीरियंस दिया जाए। फाइव जी आ रहा है, उसके साथ साथ हम लोग लेट्स से कि उनको लाइव जो भी फोटोज है वो एडिटिंग के ऑप्शंस दिए जाए। तो वो बहुत सारी बातें आपकी हो सकती है जो टेक्नोलॉजिकल एनवायरनमेंट का पार्ट है। देन आ जाता है लीगल, अगेन आईपीआर को लेके आपके देश के अंदर क्या लॉ है, एडवर्टीजमेंट को लेके आपके देश के अंदर क्या लॉ है, चाइल्ड प्रोटेक्शन को लेके क्या लॉ है, ये सारे लॉ स्नैपचैट को मानने पड़ते हैं। और भी अगर कल जाके कोई नया लॉ आता है, लेट्स से कि आपके देश की सरकार ही रिकॉग्नाइज कर लेती है कि भाई जनता बहुत ज्यादा सोशल मीडिया पे, अब अपने को ही कम करना पड़ेगा, ये तो छोड़ने नहीं वाली, आज से सोशल मीडिया बैन, अरे खतरनाक इंपैक्ट हो जाएगा, राइट। कोई एक्ट अगर आ गया तो वेल देखो, अगर पॉलिटिकली गवर्नमेंट ने कोई ऐसी अप्रोच रखती है तो वो पॉलिटिकल का पार्ट है, और कोई अगर एक्ट पास कर दिया तो वो लीगल का पार्ट है। लास्ट में हो गया एनवायरमेंटल। देखो एनवायरमेंटल स्नैपचैट को डायरेक्टली तो इंपैक्ट नहीं करता बट इनडायरेक्टली करता है, विच सेज that कि एनवायरमेंट को लेकर स्नैपचैट कितना कंसर्न्ड है वो बहुत मायने रखता है। जैसे वो अपने लेट्स से कि प्लेटफॉर्म के अंदर सोशली प्लास्टिक को लेकर बहुत सारे जो है वो रील्स डालता है जो अवेयरनेस क्रिएट करती है कि भाई इसका यूज कम करो, या लेट्स से कि आ, कैसे एनवायरमेंट को प्रोटेक्ट किया जा सकता है उसके रिगार्डिंग बहुत सारी अवेयरनेस क्रिएट करता है। तो ये थोड़ी सी सोसाइटी का जो एज इन एक माइंडसेट है स्नैपचैट के टुवर्ड्स, वो थोड़ा सा पॉजिटिव उसके फेवर में लाता है। तो ये आपका पेस्टल एनालिसिस हो गया। हम लोग को ये चार्ट अच्छे से पढ़ लेना जिसके अंदर बहुत सारे एग्जाम्पल देके रखे हुए, political, economical, social, technological, legal और लास्ट में आपका एनवायरमेंटल फैक्टर्स के, राइट। ये एक टूल हो गया टू एनालाइज योर एनवायरमेंट. फिर एक आपका टॉपिक आ जाता है which is globalization. Now what is globalization? यार ये तो हम लोग ने ऑलरेडी टेंथ में पढ़ लिया था कि क्यों आज के टाइम पे कंपनी का ग्लोबल जाना बहुत जरूरी है, कंपनी का दूर देश में, बाहर बाहर में, हर जगह पे बिजनेस करना क्यों जरूरी है। वेल, अगर इसी को मैं थोड़ा सा इंग्लिश में अगर लेट्स से क्लासीफाई करूं तो इट्स वेरी सिंपल सर। हमारे देश के अंदर ऐसा है कि सारी जनता को हम लोग ने माल बेच दिया। हम जापान जैसे एक छोटी सी कंट्री है, हमारे यहाँ पे ऐसा है कि भाई जितनों को माल मिलना चाहिए था सबको मिल चुका है। अब हमारे पास ऑप्शन नहीं है, हमें इंडिया के मार्केट में जाके माल बेचना पड़ेगा, यूएस के मार्केट में माल जाके बेचना पड़ेगा, इसलिए हम लोग माल बेचने जा रहे हैं। सर हम लोग का एक अल्टीमेटली और अच्छी बात यह है कि पहले ऐसा होता था कि हर कंट्रीज बहुत सारे ट्रेड बैरियर्स रखती थी, आजकल तो सब सर ट्रेड बैरियर्स हटा दिए। पहले ऐसा होता था कि भाई कंट्रीज टैक्सेशन बढ़ा देती थी, बोलती थी हमारे यहाँ पे तुम्हारा माल बेचने नहीं देंगे। सर आजकल बिल्कुल ऐसा नहीं है, तो इसलिए हम लोग को अल्टीमेटली सर ग्लोबलाइज होना है, बाहर वाले मार्केट में जाना है। अच्छा जी सर, पहले देखो, पहले हम लोग को ऐसा कि समुंदर कूद के जो है, कूद के तो नहीं तैर के, या आप समझ लो शिप के थ्रू जो है वो जाना पड़ता था, बट क्योंकि शिप उतनी एडवांस नहीं थी तो बहुत टाइम लगता था सर, और डिस्टेंस भी बहुत बड़ा था तो सर बहुत मुश्किल पड़ती थी। लेकिन आजकल ऐसा नहीं है, टेक्नोलॉजी के साथ साथ टाइम तो आप बोलो बहुत बच गया है। माल का ऑर्डर जो है वो व्हाट्सएप पे ऐसे इंस्टेंट आता है और डिस्टेंस भी जो है वो बहुत थोड़ी सी कम लगती है। एयरप्लेन के अंदर थोड़ा सा ट्रांसपोर्ट हो गया, रोड इंप्रूव हो गई और अलॉन्ग विद that waterways के भी ट्रांसपोर्ट इंप्रूव हो गए, इसलिए सर राइट।
सर डोमेस्टिक मार्केट में कंपटीशन बहुत है, इसलिए हम लोग को बाहर वाले मार्केट में जाना है, इसीलिए हम लोग को ग्लोबलाइज होना है। सर सबसे ज्यादा जो ग्लोबल होने का कारण है वो है राइज इन सर्विस सेक्टर। देखो जो आपका मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है ना वो फिर भी लिमिटेड है कि यार बाहर माल भेजना पड़ेगा, शिप से जाएगा यहाँ से वहां, बट मेरे लिए कितना आसान है। मैंने जूम की आईडी किसी यूएस वाले को शेयर की, वो बंदा वहां पे जूम पे बैठा बैठा मेरे लेक्चर देख रहा है। तो यार इसीलिए सर्विस सेक्टर में तो आप समझ लो ग्लोबल होना निश्चित है। इसीलिए तो हमारी टीसीएस और इन्फोसिस जैसे कंपनी यहाँ पे बैठे बैठे बाहर वालों के कंपनीज के सॉफ्टवेयर यूं बना देती है और यूं चेंज कर देती है, यूं जो है वो अल्टीमेटली उनकी रिक्वायरमेंट्स को मीट कर लेती है एंड अच्छा खासा पैसा भी जो है वो डॉलर्स में मस्त कमा लेती है। प्लस कभी कभार ऐसा लगता है कि यार जिस मार्केट में हम लोग बेचने जा रहे हैं अगर वहां के ही मार्केट में हम लोग माल बनाएंगे ना तो थोड़ा सा इजी पड़ेगा डिलीवरी के मामले में भी और सस्ता भी पड़ेगा। जैसे एप्पल ने बोल दिया कि यार इंडिया में फोन बना लेते, सब लोग खरीदने वाले तो काफी है, तो वहां पे थोड़ा हमारी हेल्प हो जाएगी, तो इसलिए सर ग्लोबल हो गए, बहुत अच्छा। और सर देखो कितना भी हो, देश की कंपनी से जितना सीखना था ना वो सीख लिया, अब हम लोग को एक दूसरे से सीखना है। तो हम लोग बाहर वाली कंपनीज के साथ ग्लोबलाइज इसलिए होते हैं ताकि एक स्ट्रैटेजिक अलायंस में एंटर हो सके। जैसे हमारी महिंद्रा वाली कंपनी ने रिनॉल्ट को बोल दिया कि यार यहाँ पे आपकी टेक्नोलॉजी ना बहुत अच्छा काम करेगी, आप हमारे साथ शेयर करो, आपको भी फायदा कराएंगे, हम भी फायदा करेंगे, मस्त मस्त गाड़ियां लॉन्च करेंगे सर, इसलिए हम लोग ग्लोबल हो गए। तो कई आपके रीजन हो सकते हैं, बट ये रीजन आपका क्वेश्चन बन सकता है, what are the reasons for company being glowing global, कि क्यों कंपनी जो है वो ग्लोबल जाना चाहती है, राइट। Then आपका नेक्स्ट पार्ट आ जाता है which is कि ग्लोबल जब आप जा रहे हो तो तीन तरीके का आप एनालिसिस करते हो, मल्टी नेशनल, रीजनल और कंट्री। सर मल्टीनेशनल मैं देखता हूं कि यार कौन सी जो कॉन्टिनेंट है वो मेरे लिए सबसे बेस्ट है, कौन सा एरिया मेरे लिए सबसे बेस्ट है। एक ग्लोबल पर्सपेक्टिव से मैं चेक करता हूं कि यार कौन सी कंट्री डेवलप स्टेज पे पहुंच चुकी है, कौन सी डेवलपिंग है, किस कंट्री में मेरे लिए सबसे ज्यादा फायदा है, इसको मैं बोलूंगा मल्टीनेशनल एनवायरमेंट एनालिसिस। बहुत सारे अलग अलग नेशंस में मैं चेक कर रहा हूं कि कौन सा मेरे लिए सबसे बेस्ट होगा। यहाँ पे मैं बहुत सारे जो है वो फैक्टर्स देखता हूँ, चाइना यूएसए का रिलेशन हो गया, इसराइल का भी इस पॉइंट ऑफ टाइम पे जो वॉर चल रहा है वो हो गया, तो ये सारी बातें मेरे लिए बहुत मायने रखती है ताकि मैं डिसाइड कर सकूं यार किस कंट्री में मुझे जाना है। चलो एक बार के लिए मैंने डिसाइड कर लिया, तो वहां पे मैं थोड़ा सा देख रहा हूं कि यार किस तरीके की अपॉर्चुनिटी है, वहां के लोग मेरा माल खरीदेंगे कि नहीं खरीदेंगे। ये आपका रीजनल एनवायरनमेंट हो गया। जैसे कि for example let's say multinational में मैंने डिसाइड कर लिया I want to go into Europe, तो वहां पे मैंने चेक किया कि यार यूरोप के अंदर मैं जा रहा हूं तो मुझे लग रहा है कि यूरोप के अंदर कौन सा सबसे बेस्ट कंट्री होना चाहिए। क्या मैं यूरोप के अंदर फ्रांस में जाऊं, जर्मनी में जाऊं, लेट्स से कि इंग्लैंड में जाऊं, कहां पे जाऊं मैं। तो इस पॉइंट ऑफ टाइम पे ये रीजनल एनवायरमेंटल एनालिसिस हो गया कि कौन सबसे ज्यादा मेरा माल खरीदेगा, कहां पे सबसे ज्यादा इनोवेशन हो रही है। एंड लास्ट में लेट्स से कि मैंने डिसाइड कर दिया कि यार इंग्लैंड में जाना है, तो इंग्लैंड की कंट्री का एनवायरमेंटल एनालिसिस करूंगा। कुल मिला के इंग्लैंड के देश की पॉलिटिकल एनवायरनमेंट कैसी है, इंग्लैंड देश की जो है वो सोशल एनवायरनमेंट कैसी है, इंग्लैंड देश का जो टेक्नोलॉजिकल एनवायरनमेंट है वो कैसा है, that is country environmental analysis. तो ये तीन अलग अलग लेवल्स पे मेरा ग्लोबली स्ट्रेटेजी जब मैं बनाता हूं तो ऐसे एनालिसिस करता हूं, राइट।
उसके बाद यहाँ पे जो है वो हम लोग जब ये पूरा एक्सटर्नल एनालिसिस वाला पार्ट कर चुके हैं तो उसके बाद हम लोग जो है वो दो तीन और एग्जांपल देख लेते हैं थोड़े से इंडिपेंडेंट टॉपिक्स के। PLC, experience curve, value creation, value chain analysis. Now what is PLC? PLC का मतलब होता है प्रोडक्ट लाइफ साइकिल। कुल मिला के पीएलसी कॉन्सेप्ट एक सिंपल सी बात बोलता है कि आपका जो प्रोडक्ट होता है ना, बेसिकली उसको चार अलग अलग जर्नी से गुजरना पड़ता है। जैसे टाटा नैनो की आप बात कर लो, वेल, नैनो जब लॉन्च हुआ था तो इनिशियली मैं बोलूंगा कि कोई जानता ही नहीं था कि भाई एक लाख की भी गाड़ी बिक सकती है क्या, तो अल्टीमेटली वो इंट्रोडक्शन स्टेज पे था। यहाँ पे आपके जो प्रोडक्ट है उसकी सेल्स थोड़ी सी जो है वो एज इन इंक्रीज हो रही रहती है, बट कंपटीशन जो है वो मतलब कम रहता है, because लोग भी जो है वो सिर्फ ज्यादा नहीं बनाते, आप ही उसको बना रहे हो क्योंकि अभी तक अवेयरनेस आई नहीं है। और यहाँ पे आप एडवर्टीजमेंट में भरपूर खर्चा करते हो because आप चाहते हो कि भाई लोग आपका माल खरीदे, तो उसको पहले पता तो होना चाहिए कि ऐसा माल कुछ बिक रहा है। धीरे धीरे जब ये अवेयरनेस बढ़ेगी तो आपका ये ग्राफ बढ़ता जाएगा, सेल्स आपकी खतरनाक इंप्रूव होगी, कंपटीशन भी जो है वो आपके जैसा प्रोडक्ट बनाना चाहेगा, ऑल्टो लाना चाहेगा या अलग अलग टाइप्स के प्रोडक्ट लाना चाहेगा। आप यहाँ पे एडवर्टीजमेंट में खर्चा करोगे ताकि डिफरेंशिएट कर सको, बट आप समझ लो मार्केट भी एक्सपांड हो रहा है और साथ ही साथ आप भी बढ़ रहे हो और आपको इसका फायदा मिल रहा है फर्स्ट मूवर एडवांटेज का। फिर एक आप फेज आएगा जहां पे कंपटीशन इतनी फेस हो जाएगी कि यार माल बेचने वाले जो है वो बहुत ज्यादा हो जाएंगे, तो कंपटीशन भरपूर हो जाएगी और सब लोग आपके जो कस्टमर्स है वो माल को खरीद चुके होंगे। और यहाँ पे आपको देखना है कि भाई आपकी जो सेल्स है ना वो स्टेगनेंट हो चुकी है, मतलब पहले जितना बिक रहा था ना अभी उतना ही बिक रहा है। ये आपकी स्टेज हो गई मैच्योरिटी स्टेज, राइट। और धीरे धीरे ऐसा होगा कि भाई आपका जो प्रोडक्ट है उसका स्टेज डिक्लाइनिंग में आ जाएगा, मतलब सेल्स आपकी डाउन हो रही है, लोग छोड़ के जा रहे हैं उस बिजनेस को, और कोई ना कोई एक ऐसा रेवोल्यूशनरी प्रोडक्ट आया है जो आपके प्रोडक्ट को रिप्लेस करके रख दिया है। आप आईपॉड का एग्जाम्पल ले लो, जब लॉन्च हुआ तो इनिशियली तो बहुत ज्यादा अवेयरनेस लगी थी, लोगों को पता ही नहीं था, तो वो इंट्रोडक्शन स्टेज था। कोई और नहीं बना रहा इतना छोटा मिनी बॉट, मैंने बनाया हुआ है, बट उसकी अवेयरनेस फैलानी पड़ेगी कि कैसे अलग अलग वे में उसका फायदा उठाया जा सकता है। फिर मेरे को देख के बहुत जन बनाना चालू किए, अरे ये तो ग्रोथ है, सब लोग खरीद भी रहे लेकिन बहुत जन बना भी रहे, लेकिन मेरा मार्केट अभी ऐसा है कि बढ़ रहा है, तो मैं अपना फर्स्ट मोर एडवांटेज मस्त ऑब्टेन कर रहा हूं, तो मेरी सेल्स भी खतरनाक इंप्रूव हो रही है। फिर ऐसा हो गया कि भाई सबके पास आईपॉड आ गया, अब थोड़ी उतनी कम सेल हो रही है, ऐसा मान के चलो डिक्लाइन नहीं हो रही है बट स्टेगनेंट हो चुकी है। तो यहाँ पे कंपटीशन बहुत ज्यादा फेयर्स है और यहाँ पे ऐसा है कि भाई प्राइसिंग जो है वो स्टेबल हो चुकी है, अब कंपटीशन डिसाइड कर रहा है क्या प्राइस होगा, सब लोगों ने मेरा प्रोडक्ट खरीद लिया है। आखिर में जब आईफोन आ गया तो आईपॉड की डिक्लाइनिंग स्टेज आ गई, जहां पे आईपॉड की जो सेल्स है वो बहुत ही कम हो गई है, और आईफोन ने जो है वो बोल दिया कि भाई सिर्फ गाना सुन के क्या करोगे, कैमरा भी ले लो, कॉलिंग भी कर लो, सब एक डिवाइस में कर लो। तो ये समझ लो कि भाई प्रोडक्ट लाइफ साइकिल जो है वो हर प्रोडक्ट की डिफरेंट डिफरेंट हो सकती है। पार्ले जी जैसे कुछ महान प्रोडक्ट जो है वो सौ सौ साल से जो है अल्टीमेटली बंद नहीं होते, शायद ऐसी ताकत रखते हैं। बट यही अगर मैं बात करूँ कुछ प्रोडक्ट तो उनकी तो लाइफ साइकिल एक साल में ही ऐसी है, जैन में आया, इंट्रोड्यूस हुआ, फरवरी में ग्रोथ आई, मार्च में अल्टीमेटली मेच्योरिटी आई और अप्रैल में डिक्लाइन हो गया। तो ये प्रोडक्ट टू प्रोडक्ट क्या करेगा, डिफर करेगा। और इस कॉन्सेप्ट को भी हम लोग को इंपॉर्टेंट समझना है, एमसीक्यूज इस पे बन के आने के बिल्कुल चांसेस बैठते हैं। PLC, right.
फिर आपका नेक्स्ट टॉपिक बन जाता है which is experience curve. Well experience curve तो आपके लिए बहुत मायने रखता है कि कुछ बातें ऐसी होती है जो आप गलती कर करके सीखते हो, और उसको अगर मैं इंग्लिश में ट्रांसलेट करूँ तो इट इज एक्सपीरियंस कर्व, कि कैसे मैं पहले से ऑपरेट कर रहा था और अब थोड़ी सी कम कॉस्ट में ऑपरेट करना चालू कर दिया। कोई मुझे पूछा कि भाई पहले से अब तूने अलग क्या किया, तो मैं बोलूंगा कुछ नहीं, पहले जो मैं कर रहा था तो वहां पे मैंने जो जो गलतियां की है उन गलतियों को मैं सीखता गया, बदलता गया, ठीक करता गया, और आज मेरे को पता चल गया है कि कहाँ पे खर्चे बचाए जा सकते हैं और कहाँ पे खर्चे करने जरूरी है। इस एक्सपीरियंस का मैं फायदा उठा रहा हूँ। मेरी जो कर्व है एवरेज यूनिट कॉस्ट की वो धीरे धीरे डिक्लाइन होती जा रही है कि पर यूनिट कॉस्ट जो है वो मेरा बनाने का कम लगता जा रहा है जैसे जैसे मेरा एक्सपीरियंस बढ़ता जा रहा है। इसका मस्त एग्जाम्पल हो गया इंडिगो, कि इंडिगो का जो है वो अल्टीमेटली एक्सपीरियंस आज इतना हो गया है कि उनको पता है कि हर सेगमेंट में मुझे कैसे टाइम कम से कम यूटिलाइज करना है और कैसे खर्चा मैं कम से कम जो है वो कर सकूं। A good example of experience curve, right. उसके बाद आपका नेक्स्ट टॉपिक आ जाता है value creation and value chain analysis. Now value creation is very simple topic. Value creation एकदम सिंपल सा बोलता है, बहुत एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड। ये बोलता है कि देख भाई सीधी सी बात है कि आपका जो कस्टमर है वो आपको जब पे कर रहा है ना तो उसको मस्त सेटिस्फैक्शन होना चाहिए, वो बंदा उदास होके नहीं जाना चाहिए। सर उदास होके नहीं जाना चाहिए मतलब, वेल वो बंदा आपको जब पैसे दे रहा है तो एक बहुत सेक्रीफाइस वाला फील आ रहा है उसको कि यार मैं मेरे पांच हजार रुपए अल्टीमेटली इसको पकड़ा रहा हूँ, थोड़ा दुख तो हो रहा है। तो आपको उस दुख के बदले में इतना सुख देना है कि सामने वाला बंदा अगली बार आके बोले वापस से मेरे को प्रोडक्ट दो रहे, बिकॉज वो कभी उसको दुख फील ही नहीं होगा। तो यहाँ पे आप समझ लो कि इसको आप थोड़ा सा एक एग्जाम्पल के थ्रू सेट करें तो इट्स वेरी सिंपल. वैल्यू जो आपका ये एनालिसिस वाला वैल्यू क्रिएशन वाला टॉपिक है वो ये बोलता है कि एक कस्टमर के लिए आपकी प्रोडक्ट को ना वैल्यू क्रिएट करके देनी चाहिए। कैसे करेगा? इट्स वेरी सिंपल. जब वो प्राइस पे कर रहा है ना तो is feeling some sacrifice pain कि यार मेरे पैसे लग रहे हैं, दुख हो रहा है, तो आपको इतने सारे बेनिफिट दे देना है सामने वाले को कि उस दुख के बदले में इतनी खुशी दे दी कि वो बंदा जो है वो एकदम मस्त पैसा वसूल वाली फील लेके जा रहा है, मजा आ गया पैसा वसूल वाला फील, राइट। तो यहाँ पे वो किस तरीके से एक एनालॉजी हम यूज करेंगे उसका मैं यहाँ पे एग्जांपल ले रहा हूँ। लेट से फॉर एग्जांपल कोई एक बंदा जो है वो ट्रेन में जा रहा था, एसी कोच उसने जो है वो बुक करने का सोचा था, दो हजार रुपए टिकट थी एसी की। मैंने बोला कि यार कहाँ जा रहा है? बोला सूरत से बीकानेर जा रहा हूँ। मैंने बोला कि ये सूरत से तो बीकानेर जा रहा है तो तेरे को कितना दिन लगेगा? उसने बोला एक दिन लगेगा सर। मैंने बोला कि अगर मैं तेरा एक दिन बचाऊं और साथ ही साथ ये जो रेलवे में सो नहीं पाया या ठीक से रह नहीं पाया या बहुत मचमच चल रही थी, ये हैसल फ्री एक्सपीरियंस जो है वो मैं तेरे को प्रोवाइड करूं तो तो कितना अमाउंट प्रीमियम पे करने के लिए रेडी रहेगा? उसने बोला सर दो हजार रुपए तो मैं दूंगा, प्लस सर आप अगर इतना कुछ मेरे को दे रहे हो ना तो मेरे को लग रहा है हजार बारह सौ अगर मैं दूंगा ना तो भी मेरे को दुख नहीं है, मजा आएगा मेरे को। तो मैंने बोला बत्तीस सौ रुपए। बोला हाँ। मैंने बोला एक काम कर, बत्तीस सौ रुपए जो है अगर लेट से कि सामने वाले कस्टमर को मैं चार्ज करता हूं ना तो वो हैप्पीली पे कर देगा for the one time comfort कि यार एक दिन में जो जर्नी थी उसको आप कम करके तीन चार घंटे में पहुंचा रहे हो और एकदम हैसल फ्री एक्सपीरियंस है, तो ये आपका हाईएस्ट हो गया।
खबरदार जो आपने प्राइस इसके ऊपर चार्ज की तो ठीक है ना सर। फिर लोवेस्ट क्या होगा यार, जो खर्चा मैं इनकर कर रहा हूं मुझे मेक श्योर करना है कि मेरे खर्चे से कम भी मैं सामने वाले को चार्ज नहीं करूं। तो आपको कोशिश करनी है कि आपकी जो प्राइसिंग है ना वो इन दोनों के बीच में हो। अगर लेट्स से कि आपकी प्राइसिंग जो है वो पच्चीस सौ रुपए है तो हम बोलेंगे सात सौ रुपए के सामने वाले के लिए आपने वैल्यू क्रिएट करके दी है और पांच सौ रुपए जो है वो आपने अपने लिए कमाए हैं, जो आपके लिए मार्जिन बन जाएगा। तो यही वो डायग्राम में दिख रहा है, that is minimum price firm की कॉस्ट, मैक्सिमम जो फर्म वैल्यू प्रोवाइड कर रहा है वो, इसके बीच में आप प्राइस रखोगे तो वैल्यू और जो प्राइस आप रख रहे हो उस बीच का डिफरेंस हो गया आपका कस्टमर के लिए सरप्लस। प्राइस और कॉस्ट के बीच का जो डिफरेंस है वो आपके लिए क्या हो गया, मार्जिन। तो आपका ये वाला वैल्यू क्रिएशन वाला कॉन्सेप्ट सिंपल सा बोलता है, भाई सामने वाले बंदे के लिए वैल्यू क्रिएट करके दे, उसको ऐसे फीचर प्रोवाइड कर, उसको ऐसी परफॉर्मेंस दे, उसको ऐसी क्वालिटी दे कि वो बंदा खुश हो जाए तेरा प्रोडक्ट परचेज करके। अब देखो वैल्यू क्रिएशन ना आपकी सिर्फ प्राइसिंग पे निर्भर नहीं करती है, ये तो हम लोग ने एक एनालॉजी यूज कर लिया। कभी कभार ऐसा होता है कि सामने वाला मुंह मांगी रकम देने के लिए तैयार है, बट उसके लिए वैल्यू कोई और वे में आप क्रिएट करते हो। जैसे मैंने एक इंडिविजुअल को पूछा, बहुत पैसे वाला आदमी है, कि भाई तेरे को जो है वो किस तरीके की गाड़ी चाहिए। उसने बोला जब मैं खरीद के उतरूँ ना तो लोग मेरे को देख के बोलने चाहिए सर क्या मस्त गाड़ी है, आप ही ले सकते हो सर, हम तो ले नहीं पाएंगे, तो मुझे वो वाली अमाउंट वाली गाड़ी चाहिए। तो अब इस पॉइंट ऑफ टाइम पे उसको सेटिस्फैक्शन प्राइस पे करने की बात ही नहीं आ रही, उसको ऐसा है कि भाई स्टेटस ड्रिवन जो है वो अल्टीमेटली प्रोडक्ट चाहिए कि जो मेरा स्टेटस बढ़ा दे। तो अब यहाँ पे मैं उसको वैल्यू किस तरीके से प्रोवाइड कर रहा हूँ, he is very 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 feeling less pain while paying the money, but उसको ऐसा है कि भाई अगर प्रोडक्ट खरीद रहा हूँ ना, अगर मैं पैसे किसी को पकड़ा रहा हूँ ना, तो उसके बदले में मेरे को स्टेटस मिलना चाहिए। तो ये अपने आप में वैल्यू क्रिएशन हो गया, जो कई ब्रांड रोलेक्स हो गया या कई ऐसी हो गई जो बाकायदा यूज करती है। That is the concept of value creation. फिर दोस्तों हम करेंगे लास्ट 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 टॉपिक इस वीडियो का, वैल्यू चेन एनालिसिस। देखो अगर फास्ट ट्रैक लेक्चर होता तो मैं एक एक बात आपको डिटेल में बता देता, बट क्योंकि रिवीजन है, आपको भी ऐसा है कि भाई एक सवा एक घंटे में सारे टॉपिक्स के बारे में जानना है, तो जितनी अल्टीमेटली मेरे साइड से मेहनत हो रही है उतनी की जा रही है, राइट। अभी इस पॉइंट ऑफ टाइम पे हमारा ये लास्ट टॉपिक बचा हुआ है which is value creation. Sir what is value creation? Value creation हम लोग ने इनफैक्ट पढ़ ही लिया, आपको आ ही गया। What is value chain analysis? देखो ये ओल्ड सिलेबस में भी एग्जिस्ट करता था। वैल्यू चेन एनालिसिस क्या बोलता है? अभी आपने सर वैल्यू क्रिएट करने की बात की, मैंने बोला हाँ। बोला सर आप वैल्यू क्रिएट करने के टाइम पे ना बहुत सारी बातों का आपको ध्यान में रखना है, तब जाके सामने वाले के लिए वैल्यू क्रिएट होगी। मैंने बोला मतलब? बोला जैसे for example let's say sir आपकी कंपनी का नाम ना वॉलमार्ट है। मैंने बोला हाँ वॉलमार्ट है मेरी कंपनी का नाम। तो बोला सर आपकी कंपनी ना वॉलमार्ट की तरह किसी कस्टमर को प्रॉमिस कर रही है कि जहां वो चाहेगा उसे मैं माल प्रोवाइड करूंगा, और साथ ही साथ जिस प्राइस पे उसको मैं माल दूंगा उस प्राइस पे जो है वो मेरी प्राइस एकदम लोएस्ट रहेगी, एनी प्राइस तो नहीं, मेरी प्राइस एकदम लोएस्ट रहेगी। तो आप दो वादे उसे कर रहे हो तो उसको वैल्यू प्रोवाइड हो रही है। बट आप समझो ये वैल्यू प्रोवाइड करने के लिए ना बैकग्राउंड में आपको खतरनाक सर मेहनत करनी पड़ेगी। मैंने बोला कैसे? It's very simple sir. देखो दो आपकी एक्टिविटी होती है जिसको आपको सुधारनी पड़ेगी। मैं तो बोलता हूं हर एक्टिविटी को आपको जो है कहीं ना कहीं लगा देना है। एक एक्टिविटी हो गई प्राइमरी और दूसरी हो गई सेकेंडरी। कहते हैं कि हर ऑर्गेनाइजेशन में ये दोनों एक्टिविटी है जो वैल्यू क्रिएट करने में उन्हें हेल्प करती है। प्राइमरी के अंदर आपके पांच एलिमेंट आ गए, इनबाउंड लॉजिस्टिक्स, राइट। प्राइमरी में पहला आ गया इनबाउंड लॉजिस्टिक्स, दूसरा प्राइमरी के अंदर जो एक्टिविटी आ गया it is outbound logistics, right. फिर इन्हीं से जो रिलेटेड हो गया वो सेकेंडरी के अंदर आ गया विच इज प्रोक्योरमेंट. प्राइमरी में एक और आ गया which is operation, then primary में आ गया which is marketing, and last में प्राइमरी में आ गया विच इज सर्विस. और सेकेंडरी के अंदर इसके अंदर आ गया टेक आ गया, एचआर आ गया। लेट्स से कि सेकेंडरी के अंदर आपका जो है वो ऑर्गेनाइजेशन का पूरा का पूरा कल्चर आ गया, जिसको हम लोग बोलेंगे लास्ट वाला point which is organisation infrastructure. तो अब ये आपके फैक्टर्स हो गए जो आपको वैल्यू क्रिएट करने में हेल्प करेंगे। अब इस पे कैसे ध्यान दोगे सर? इनबाउंड लॉजिस्टिक्स, सर आप ना पहले इनबाउंड लॉजिस्टिक्स का छोड़ो, आप पहले प्रोक्योरमेंट की बात करो। मैंने बोला प्रोक्योरमेंट का मतलब क्या? बोला प्रोक्योरमेंट का मतलब सर किस भाव पे आप चीजों को परचेज कर रहे हो। देखो सर आपने वादा किया है कि आप सबसे सस्ते दाम में दोगे, तो आपको मेक श्योर करना है कि जिस जन से भी आप माल परचेज कर रहे हो ना, आप एकदम सस्ते दाम में परचेज करो। मैं तो बोलता हूं कि कुछ कुछ जगह पे ना खुद माल बनाना चालू कर दो अगर आपको नीड लगती है तो, बट आपको मेक श्योर करना है कि आप चीपेस्ट प्रोक्योरमेंट करो। ठीक है, कर लेंगे, इकोनॉमीज ऑफ स्केल अचीव हो जाएगा तो बल्क में ऑर्डर देंगे, सामने वाला घुटनों पे आके दाम गिराएगा, कर लेंगे ये वाला। और क्या करना है बता? बोला सर माल आने से काफी नहीं होगा, आपने वादा किया हुआ है कि ये माल जो है वो आपको एक एक जो है वो अल्टीमेटली स्टोर में पहुंचाना है, तो ये स्टोर में पहुंचाने के लिए सर खुद के ट्रक आपको खरीदने पड़ेंगे, वरना टाइमली नहीं पहुंच पाएगा। तो आपको इन बाउंड लॉजिस्टिक्स पे ध्यान देना पड़ेगा कि जो, जो भी आपने मटेरियल परचेज किया हुआ है, जो भी माल परचेज किया हुआ है, वो बनाने के लिए या जिस जगह पे होनी चाहिए वहां पे होने के लिए, आपके वेयर हाउसेज में होने के लिए किस तरीके का जो है वो अल्टीमेटली एफिशिएंट सिस्टम होना चाहिए। कर लिया सर। उसके बाद लेट्स से कि ऑपरेशन के मामले में हम ये बोल सकते हैं कि आपका जो ऑपरेशन है वो एकदम एफिशिएंट होना चाहिए। व्हाट इज ऑपरेशन एफिशिएंट होना चाहिए कि अगर कस्टमर माल खरीदने आए तो उस पॉइंट ऑफ टाइम पे उसको बिल्कुल भी कन्वीनियंस के अलावा कुछ और फेस होना ही नहीं चाहिए। मतलब वो बंदा इतना हैसल फ्री एक्सपीरियंस होना कि उसको ट्रॉली भी नहीं उठानी पड़े, उसके हाथ में एक हैंड हेल्ड डिवाइस दे दो। सर वो हैंड हेल्ड डिवाइस क्या होगा? ये फोन की तरह होगा, उसको कोई प्रोडक्ट परचेज करना रहेगा, यार ये तो मस्त प्रोडक्ट है, प्राइस बहुत मस्त है, स्कैन किया, और फिर आप उसको बोल दो कि भाई तू घर पे पहुंच जा, तेरे को मिल जाएगा, या उसको बोल दो कि सर आप जैसी पूरा स्टोर घूम के आओगे ना, ये सब पेटी पैक आपको रेडी मिलेगा, आप लेकर हमसे चले जाना जीपे से पेमेंट करके, ऐसा कुछ माहौल दे दो। तो ये हो गया ऑपरेशन, राइट। उसके बाद लेट्स से आउटबाउंड लॉजिस्टिक्स, कि आपका माल जब आप सेल करते हो तो वो सेल का जो सिस्टम है वो एकदम एफिशिएंट होना चाहिए। अब आउटबाउंड लॉजिस्टिक्स आप अमेज़न के पर्सपेक्टिव से देख सकते हो कि कितना एफिशिएंट है। कभी भी ऐसा नहीं होगा, बहुत ही रेयर केस है कि यार जहां पे लाखों क्या करोड़ों में डिलीवरीज हो रही है, उस पॉइंट ऑफ टाइम पे बहुत ही ऐसे रेयर केसेस होंगे कि आपने मोबाइल मंगवाया है और आपको अल्टीमेटली कुछ और मिल गया है। इतना सफिशिएंट उनका आउटबाउंड लॉजिस्टिक्स है, right. Marketing and sales, sir आप वॉलमार्ट हो, आपको मेक श्योर करना है कि जनता आपके पास आई भी, और आने के लिए आपको अच्छी खासी अवेयरनेस क्रिएट करनी पड़ेगी कि सबसे सस्ता, सबसे अच्छा और हर वक्त अवेलेबल रखने वाला स्टोर सिर्फ हमारा ही है। तो इस वाले पे एलिमेंट पे भी आपको ध्यान देना पड़ेगा, लोगों के दिमाग में बार बार पिच करना पड़ेगा, हमसे सस्ता तो कोई और बेच ही नहीं सकता। और आखिर में हो गया आपका सर्विस। वेल सर्विस में अल्टीमेटली सर आपको उसके एक्स्ट्रा सर्विस प्रोवाइड करनी चाहिए। जैसे सर कस्टमर आपके स्टोर में आता है तो उस पॉइंट ऑफ टाइम पे अगर उसने माल लेट से कि ले लिया रहेगा तो माल जो है वो पहुंचाने की आप एडिशनल सर्विस प्रोवाइड कर सकते हो। सर उसको अगर लेट से कि कोई चीज़ नहीं मिली रहेगी तो आप उसको बोल सकते हो कि सर आप हमारी एप्लीकेशन से भी ऑर्डर कर सकते हो, ये वाली एक्स्ट्रा सर्विसेज दे सकते हो, या ऑनलाइन डिलीवरी हो गई, फोन पे डिलीवरी हो गई, ये सारी एक्स्ट्रा सर्विसेज भी आपके द्वारा दी जा सकती है। बट ये प्राइमरी एक्टिविटीज को सपोर्ट करने के लिए आपकी सपोर्टिव एक्टिविटीज है, जिसके अंदर प्रोक्योरमेंट हमने देख लिया, इन सब जगह पे टेक्नोलॉजी का तो यूज होगा ही होगा, इन सब जगह पे ह्यूमन रिसोर्सेज की भी ट्रेनिंग होनी जरूरी है, क्योंकि ह्यूमन रिसोर्सेज आपके लिए बहुत मायने रखते हैं। जैसे अकासा एयर हो गया, आज पायलट नहीं है तो बेचारा प्लेनें रख के भी उड़ नहीं पा रहा है, बिकॉज उनका एचआर जो है वो कहीं ना कहीं उन्हें थोड़ा सा चीट कर चुका है। तो वॉलमार्ट को मेक श्योर करना है कि यार मेरे जितने भी एम्प्लॉयज है ना वो इतने खुश खुश रहे कि मेरा कस्टमर जो है वो उस खुशीनेस को एज इन महसूस करे। जैसे वो स्टोर में घुसे एकदम स्माइल के साथ जो है वो एम्प्लॉयज पूछ रहे सर आपको क्या चाहिए, हम आपको जो है वो हेल्प कर देते हैं, उस जगह पे छोड़ रहे हैं। तो ह्यूमन रिसोर्सेज मैनेजमेंट आपका अच्छे से होना चाहिए। हायरिंग हो गया, इनके प्रमोशंस हो गए, इनके मोटिवेशंस को ट्रेनिंग की बात कर लो। लास्ट में सर फर्म इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत जरूरी है। फर्म इंफ्रास्ट्रक्चर मतलब यहाँ पे जो स्ट्रक्चर आपने सेट करके रखा हुआ है। See if you are operating in more than one country ना, तो at that point of time आपके पास एक प्रॉपर स्ट्रक्चर होना चाहिए जो आप हर जगह पे रेप्लिकेट कर सको। जैसे अगर मैं इंडिया में स्टोर खोल रहा हूँ तो वहां पे स्ट्रक्चर लगा सकूं, मैं चाइना में स्टोर कर रहा हूँ वहां पे स्ट्रक्चर लगा सकूं। तो आपका एक सिस्टम रेडी होना चाहिए कि इस इस तरीके से हम लोग धंधा करते हैं, यही हम लोग के जो है वो लेवल्स होते हैं जहाँ पे हम लोग मैनेजर्स बिठाते हैं, उसके बाद ये मैनेजर जो है वो इस तरीके से बेचते हैं, हमारा कल्चर ये है, हमारा अल्टीमेटली पैसा भरपूर पड़ा हुआ है हमारे पास। तो ये आपका पूरा फर्म का इंफ्रास्ट्रक्चर हो गया कि फर्म के अंदर का कल्चर, फर्म के अंदर का ऑर्गेनाइजेशन का स्ट्रक्चर, वहां पे जो बीओडी की टीम है वो, अलॉन्ग विद दैट जो उनके पास फाइनेंशियल रिसोर्सेज है, इनोवेशन की कैपेबिलिटीज है, एग्जीक्यूशन की कैपेबिलिटीज है। तो रिलायंस का जो फर्म का इंफ्रास्ट्रक्चर है बाकायदा बहुत ही अच्छा है। ये सारी एक्टिविटी, आपका डेट इक्विटी रेशियो बहुत ही कम है, ये सारी एक्टिविटी आपको वैल्यू क्रिएट करने में हेल्प करेगी। इनमें से आपको देखना है कि कौन सी बहुत ही क्रूशियल एक्टिविटी बन जाती है जो मेरे कस्टमर्स पे सीधा इंपैक्ट करती है, मुझे उसे सुधारना है। Operation, inbound logistics, HR management, मार्केटिंग, इन सब में कॉम्प्रोमाइज नहीं हो सकता, तो आपको इन सब में अच्छा होना पड़ेगा, सुपर्ब होना पड़ेगा और आप सामने वाले के लिए वैल्यू क्रिएट कर दोगे। तो आप इन एक्टिविटीज को बस आइडेंटिफाई करने की कोशिश कर रहे हो। हम क्लास के अंदर तो बहुत सारे एग्जाम्पल जो है वो डिस्कस किए थे, इनफैक्ट जिनको मैंने पढ़ाया है उनको मैंने लिखवा भी दिया रहेगा, बट मोटा मोटी जितने भी मैंने अभी तक जो है वो ओवरव्यू दिए रहेंगे वो आपके लिए सफिशिएंट है टू अंडरस्टैंड द टॉपिक। एक बार अगर आपने पढ़ा रहेगा तो सारी बातें याद आ गई रहेगी। अब इस पॉइंट ऑफ टाइम पे एक रीडिंग आपको देनी ही पड़ेगी, बिकॉज पॉइंटर्स तो मैंने बता दिए, बट अंदर के जो कंटेंट है वो आप तभी लिख पाओगे जब आप उसको एक बार अच्छे तरीके से पढ़ लो। और इस पूरे चैप्टर के अंदर वैल्यू चेन एनालिसिस हो गया, पोर्टर्स फाइव फोर्सेस हो गया, कॉम्पिटिटिव लैंडस्केप हो गया या पेस्टल एनालिसिस हो गया, इनसे बाकायदा काफी अच्छे अच्छे जो है वो क्वेश्चन बने जा सकते हैं और डेफिनेटली बनेंगे भी। तो you have to make sure कि इन टॉपिक्स में आप थरो हो जाओ, राइट। एंड यहाँ पे आपको जो है वो कोशिश यही रखनी है कि इंस्टीट्यूट की जो भी वर्डिंग्स है, इंस्टीट्यूट की जो भी लैंग्वेज है, वो आप अपने पेपर में रेप्लिकेट करने की कोशिश करो। हेड पॉइंट्स में कोशिश करो कि भाई सेम टू सेम रखो, बट जितने भी अंदर का कंटेंट है वो आपको मेक श्योर करना है कि यार जितना मैं मेरे साइड से बेस्ट दे पाऊँ ना उतना मैं देने की कोशिश करता हूँ। बिकॉज आप समझ लो कि इस पॉइंट ऑफ टाइम पे इंटर के जो बच्चे हैं वो आपके साथ एग्जाम लिख रहे हैं, तो वहां पे यार वो बहुत अच्छा अच्छा आंसर प्रेजेंट कर रहे हैं और उसके अंदर अगर आपका पेपर जो है वो अगर हवे में फेंकते हुए दिखाई देगा कि यार मेरे हिसाब से मैंने जो हिंदी में पढ़ा हुआ था उसको ही मैं थोड़ा सा लिख रहा हूँ, तो वो बहुत ही गलत साउंड होगा, आपके जो मार्क्स है उस पर इम्पैक्ट डालेगा। डेफिनेटली आप एवरेज मार्क तो स्कोर कर पाओगे, but to be best in that आपको मेक श्योर करना पड़ेगा कि ये लैंग्वेज आप रेप्लिकेट करो, right. So thank you very much जो भी लास्ट तक बने रहे। आई होप आप सबको जो है वो सेशन पसंद आया। अगर लेट्स से कि अच्छा लगा तो डेफिनेटली कमेंट कीजिए, इससे हमें अच्छा लगता है कि यार हमारी मेहनत जो है वो सही जगह पे जा रही है, लोगों को पसंद आ रहा है, और बाकी जो लेक्चर्स है वो रिकॉर्ड करने में थोड़ा सा हम लोग को एक मोटिवेशन मिल जाता है। बिकॉज अकेले यार बोलता रहना जो थोड़ा सा बोरिंग टास्क तो बन ही जाता है, फिर भी हम लोग मेक श्योर करते हैं कि यार इसको जो है वो आपके लिए एक एंजॉयफुल जो है वो थोड़ा सा एक घंटे का वीडियो बनता रहे ताकि आपको भी बोर ना हो। तो लेट्स से कि अगर आपको कोई भी वीडियो के बारे में बात अच्छी लगी रही डेफिनेटली कमेंट कीजिए, राइट। पढ़ के मैं तो बिल्कुल खुश होऊंगा, राइट। चलिए, थैंक यू वेरी मच।